Hello friends, मैं Mansi Maurya and now you are watching M dot M education YouTube channel. तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, हम class 12th biology का चैप्टर नंबर 8 पढ़ने जा रहे हैं। और हाँ यार, मैं आपको बता दूं कि ये चैप्टर नंबर 8 का पार्ट फर्स्ट है। ओके, ये पार्ट फर्स्ट है, नेक्स्ट पार्ट आगे के वीडियो में बनेगा। और हाँ, बाकी के सारे चैप्टर, ये तो चैप्टर नंबर 8 है और बाकी के सारे चैप्टर बन चुके हैं। और हाँ, अगर अभी तक आपने नहीं देख रखा है तो यार ज़रूर जाके देखिए, बिकॉज ऑफ अगर आप स्टेप टू स्टेप चलोगे तो चीज़ें ऑलवेज क्लियर रहेंगी। जैसा कि मैं आपको हमेशा बोलती हूँ कि भाई स्टेप टू स्टेप पढ़िए, बहुत ज़्यादा स्किप करके पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। आप स्टेप टू स्टेप चलिए और सारी चीज़ें आसान होती नज़र आएंगी। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहें और आप हमारे साथ बने रहें। ओके, और हाँ यार, अगर अभी तक आपने लास्ट के चैप्टर नहीं देख रखे हैं देन ज़रूर जाके देखिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक गिवन है, आप जाके देख सकते हैं। ऊपर आई बटन में भी आपको देखने के लिए मिल रहा होगा, पूरी की पूरी प्लेलिस्ट है, आप जाके देख सकते हो। ओके, मैं वापस से बोलती हूँ कि भाई डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे लिंक गिवन है, आप जाके देख सकते हो कि पूरी की पूरी प्लेलिस्ट है। ओके, और यार मैं आपको बात बताऊं कि जितनी बातें हम यहाँ वीडियो में करेंगे आपके बोर्ड एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली हैं। सो यार बने रहिए आप। ओके, एज वी नो हमारा चैप्टर नंबर 8 है क्या, human health and disease. Okay, तो यार हेल्थ का एकदम एक्चुअल मीनिंग की बात करें तो क्या होता है, जैसा कि हम हर चैप्टर में देखते हैं कि भाई जो हमारा चैप्टर है, चैप्टर के नाम का मतलब क्या है भाई, तो वही सारी चीज़ें थोड़ा बहुत हम यहाँ पे भी देखते हैं। तो यहाँ पे है क्या नाम चैप्टर का, Human health and disease. तो आप हेल्थ मीन समझते हो, तो यार मैं आपको बताऊं कि एक ऐसी स्टेट जिसमें physical, mental and social wellbeing, मैं आपको बताऊं कि a state of physical, mental and social wellbeing हम उसे क्या कह सकते हैं, फाइनली हेल्थ कह सकते हैं। और disease, disease तो देखते हैं, disease तो भाई काफ़ी तरीके से हो सकती हैं, तो वो सारी बातें हम आगे देखते हैं वीडियो में। तो यार मैं आपको बात बताऊं कि जो पहले अर्ली ग्रीक्स हुआ करते थे, अर्ली ग्रीक्स लाइक हिप्पोक्रेट्स, यहाँ पे आपको जो हिप्पोक्रेट्स देखने के लिए मिल रहा है, मैं आपको बताऊं कि फादर ऑफ मेडिसिन कौन है, फादर ऑफ मेडिसिन तो हिप्पोक्रेट्स याद रखिएगा। और अर्ली ग्रीक्स के साथ साथ इंडियन आयुर्वेदा का ये मानना था कि जो ब्लैक बाइल वाले पर्सन हैं, जो थोड़े अग्रेसिव हैं, जो थोड़े हॉट पर्सनालिटी वाले पर्सन हैं, वो कैसे होते हैं, उन मतलब उनको फीवर होता है, उनकी बॉडी का टेम्परेचर, उनकी बॉडी का टेम्परेचर कैसा होता है, हाई होता है। इनके कहने का मतलब ये था कि black bile is equal to, black bile is equal to fever, तो इनका कहना था कि जो हमारी हेल्थ है या फिर जो disease है वो कहीं ना कहीं हमारे बॉडी के टेम्परेचर पे भी डिपेंड करते हैं। हालांकि ये सारी बातें आज हमें पता है कि भाई फीवर कोई बीमारी नहीं है, ये तो बस एक ऐसा प्रोसेस है, हमारी बॉडी का एक नेचुरल प्रोसेस है कि हमारी बॉडी में कोई पैथोजन आया तो उसके अगेंस्ट हमारी बॉडी अपना टेम्परेचर बढ़ा लेती है। देखो यार, जितनी बातें मैं बोल रही हूँ सारी एकदम ध्यान से सुनिएगा, अच्छे से सुनिएगा, और हाँ यहाँ पे ये सारी बातें आप स्किप ना कर दीजिएगा, क्योंकि स्टूडेंट्स को ऐसा लगता है कि भाई ये, ये सारी बातें उतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती नहीं, हमारे एग्जाम में आए क्या, आएगा क्या, disease कैसे होती हैं, क्या पैथोजन है, वो सारी बातें आएंगी, इम्यूनिटी क्या है, AIDS, cancer, drugs and alcohol abuse, ये सारी चीज़ें हमारे एग्जाम में आने वाली हैं। तो यार मैं आपकी एक यहाँ पे मिसकंसेप्शन दूर करूँ कि आपके एग्जाम में जो आएगा ना उसका बेसिक कहाँ है, उसका बेसिक कहाँ है, यहाँ है। सो यार बेसिक कितना इंपॉर्टेंट होता है, फाइनली आपको ये बातें तो पता ही होंगी, ओके, और पता होनी भी चाहिए, ओके। तो सो यार आप ये सारी बातें ज़रूर सुनिएगा, ज़रूर देखिएगा, और मैं क्या बोलती हूँ वो सारी बातें आप वर्ड टू वर्ड नोटिस करिएगा अपने माइंड में, ओके। और आप हाईलाइटर ले लीजिए, जो सारी बातें मैं बता रही हूँ वो सारी आप हाईलाइट करिए और नोट डाउन भी कर लीजिएगा, ओके। तो यहाँ पे हम क्या सारी बातें कर रहे थे कि good humour hypothesis and black bile hypothesis gives by Hippocrates and Indian Ayurveda. लेकिन हाँ भाई, ये थ्योरी डिसअप्रूव्ड भी की गई थी, फाइनली फाइनली डिस्कार्ड की गई किसके द्वारा, विलियम हार्वे। कौन साइंटिस्ट? विलियम हार्वे। क्योंकि भाई हमें ये बातें पता है कि हमारी पर्सनालिटी पे, हमारी पर्सनालिटी पे टेम्परेचर नहीं डिपेंड करता है। तो ये बातें डिसअप्रूव करने के लिए कोई अच्छा खासा एक्सपेरिमेंट होना चाहिए, ओके। तो यहाँ पे एक साइंटिस्ट आए विलियम हार्वे, नाम याद रखिएगा विलियम हार्वे। विलियम हार्वे कौन थे? Father of human physiology and circulatory system. तो यहाँ पे दो बातें याद रखिएगा, father of medicine Hippocrates and and father of circulatory system human physiology कौन थे? विलियम हार्वे, ध्यान रखिएगा। William Harvey using experimental method, इन्होंने क्या मतलब यूज किया, इन्होंने क्या किया कि एक ब्लैक बाइल वाले पर्सन को पकड़ा और थर्मामीटर के थर्मामीटर की हेल्प से विलियम हार्वे ने उसकी बॉडी का टेम्परेचर देखा, बॉडी का टेम्परेचर मापा, तो वहां पे इन्होंने ये पाया कि ये जो ब्लैक बाइल वाला पर्सन है, जिसे हिप्पोक्रेट्स या फिर इंडियन आयुर्वेदा के लोग बोलते थे कि भाई ब्लैक बाइल वाला जो पर्सन होगा वो कैसा होगा, हॉट पर्सनालिटी वाला होगा, उसे फीवर होगा, ओके। तो इन्होंने क्या पाया कि ब्लैक बाइल वाला पर्सन तो है लेकिन उसकी बॉडी का टेम्परेचर कैसा है, नॉर्मल है। उसकी बॉडी का टेम्परेचर कैसा है, नॉर्मल है। तो यहाँ पे William Harvey using experimental method and demonstration of normal body temperature in person with black bile using thermometer. तो इन्होंने फाइनली ये थ्योरी डिसअप्रूव कर दी, गुड ह्यूमर हाइपोथेसिस वाली, ओके।
तो अगर हम डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग चलें तो डब्ल्यू एच ओ का कहना है कि health is affected by three condition. तो वो थ्री कंडीशन कौन सी हैं देखते हैं। फर्स्ट थिंग तो जेनेटिक डिसऑर्डर। जेनेटिक डिसऑर्डर में क्या हो सकता है भाई, अगर सपोज जेनेटिक डिसऑर्डर में कोई ऐसा बच्चा है जो कि आपने ट्राइसोमी पढ़ी है ना, ट्वेंटी फर्स्ट ट्राइसोमी, जिसमें क्या होता था, हाँ भाई आप पढ़े होंगे, मेरे साथ ही पढ़े होंगे, चैप्टर नंबर फिफ्थ में हमने पढ़ा था। तो वहाँ पे आपने पढ़ा होगा ट्वेंटी फिफ्थ ट्राइसोमी में क्या होता है कि ये ऐसी disease है जो कि बच्चा अपने साथ ही ले लेके आता है। यहाँ पे एक्चुअली होता क्या है, जो जीन होता है ना, जीन में कुछ डिसऑर्डर आ जाते हैं। कब, फीटल कंडीशन में। फीटल कंडीशन में जो बेबी होता है, जो फीटस होता है, उसके जीन में कुछ डिसऑर्डर आ जाते हैं जो कि आगे आफ्टर बर्थ भी उसके कुछ कैरेक्टर दिखाई देते हैं, like that twenty first trisomy. Twenty first trisomy में हमने क्या देखा था कि ट्वेंटी फर्स्ट नंबर वाले क्रोमोसोम में एक कोई क्रोमोसोम बढ़ जाता है, इंक्रीज हो जाता है या फिर डिक्रीज हो जाता है। तो ऑब्वियसली आगे चल के कोई ना कोई disease कॉज होगी जो कि हमें चाइल्ड में आफ्टर बर्थ देखने के लिए मिलेगी। Okay, deficiencies with which a child is born and deficiencies, तो यहाँ पे जो चाइल्ड बॉर्न होगा वो डिफिशियंसी के साथ ही जन्म लेगा, वो डिफिशियंसी के साथ ही पैदा होगा। Defects which the child inherited from parents from birth, तो लाइक दैट हीमोफीलिया वगैरह हो गई। अगर हीमोफीलिया तो वो तो आपको पता है कि जो चाइल्ड कैरियर है वो बर्थ के साथ अपने पेरेंट्स की बीमारी लेके आएगा। ओके, कुछ अनुवांशिक बीमारियां हैं लाइक दैट, जैसा कि मैंने आपको बताया हीमोफीलिया और वर्णांधता, कलर ब्लाइंडनेस, हाँ ओके। एंड नेक्स्ट आप क्या देखते हैं, इन्फेक्शंस। इन्फेक्शंस तो यार इन्फेक्शंस के बारे में तो आप एकदम अच्छे से जान ही रहे हो, अभी चल रहा है कोविड नाइन्टीन, तो उससे तो आप अच्छे से परिचित हो। कोविड नाइन्टीन हो गया, कॉमन कोल्ड हो गया। कॉमन कोल्ड ऑब्वियसली किसी ना किसी, मतलब किसी ना किसी को नहीं, मतलब सभी को एक ना एक बार हुआ ही होगा। कॉमन कोल्ड हो गया, निमोनिया हो गया, तो ये सारी इन्फेक्शियस disease है। इन्फेक्शियस disease मीन समझते हो यार कि मतलब एक बंदा दूसरे बंदे में ट्रांसमिट कर सके, उसे क्या बोलते हैं, इन्फेक्शियस disease. अब ये जो कोविड नाइन्टीन चल रहा है ये इन्फेक्शियस disease है, मतलब एक बंदा दूसरे बंदे को इन्फेक्ट कर सकता है। इसीलिए देखो सब इतने दूर दूर रहते हैं, मास्क लगा के चलते हैं, सब मतलब अपना सेपरेट तरीके से रह रहे हैं। ओके, एंड थर्ड नंबर पे हम क्या देखते हैं, लाइफ स्टाइल। लाइफ स्टाइल में क्या क्या इंक्लूड होता है भाई, अगर आप, आप दूषित फूड, दूषित वाटर, ये सारी चीज़ें लेते हो तो ऑब्वियसली आपको disease होंगी होंगी, जिसमें न जाने कितने पैथोजन आपकी बॉडी में इंटर कर जाएंगे। बातें समझ रहे हो आप? देखो यार बातें ध्यान से सुनिएगा। अगर आप कंटामिनेटेड फूड या वाटर का सेवन करते हो तो ऑब्वियसली आप बीमार हो गए ही होगे, बिकॉज ऑफ न जाने कितने पैथोजन आपकी बॉडी में by the water, by food enter कर जाएंगे। ओके, और आप में कुछ ऐसी हैबिट जो हैं वो भी आपकी कुछ हैबिट्स मतलब जो कि आप में हैं या फिर नहीं हैं, वो सारी चीज़ें भी आपको कहीं ना कहीं बीमार कर सकती हैं। आपकी कुछ बैड हैबिट जो कि आपकी आपको बीमार कर सकती हैं या फिर कुछ अच्छी हैबिट जो आपके अंदर नहीं है वो आपको बीमार कर, कर सकती हैं। और प्रॉपर तरीके से रेस्ट भी लेना है, ऐसा भी नहीं आपको मतलब बैल की तरह काम किए जाना है किए जाना है, तो ऑब्वियसली आप बीमार होगे ही होगे। ओके, बातें ध्यान से सुनिएगा। और कहीं ना कहीं हमारी बॉडी के लिए एक्सरसाइज भी ज़रूरी है जो कि हमें हेल्दी रख सके। तो ये तीन चार बातें हैं। ओके, एक तो जेनेटिक डिसऑर्डर हो गया, इन्फेक्शियस disease और लाइफ स्टाइल। तो ये सारी बातें, ये सारी बातें कहीं ना कहीं हेल्थ मतलब डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग कहीं ना कहीं हमारी हेल्थ को अफेक्ट करती हैं। ओके, जैसा कि हम अपने डे टू डे लाइफ में हेल्थ तो ऑब्वियसली यूज़ ही करते हैं। ओके, तो हम हेल्थ का मतलब क्या समझते हैं, हेल्थ मीन्स समझते क्या हैं? अगर आपसे कोई पूछे कि आप हेल्थ मीन्स क्या समझते हो, तो हम सिंपली बोल देंगे कि एब्सेंस ऑफ disease एंड जो फिजिकली देखने में ठीक ठाक हो, मतलब कि भाई ना बहुत ज़्यादा मोटा हो ना बहुत ज़्यादा पतला ही हो, मीडियम मतलब फिट फिट हो एक तरह से देखने में, और disease ना हो उसे, तो हम क्या कह सकते हैं कि भाई बंदा एकदम फिट है, चकाचक है। तो यार मैं आपको बताऊं ऐसा नहीं है। ओके, ऐसा नहीं है। हेल्थ का मतलब क्या होता है, ध्यान से सुनिए। वैसे तो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया कि हेल्थ मीन्स होता क्या है। हेल्थ मीन्स होता क्या है, मैंने आपको चैप्टर के नाम में ही ये सारी बातें बता दी। ओके, होप है आपको बातें याद भी होंगी, इतनी जल्दी तो भूल ही नहीं जाओगे। Okay, it could be defined as the state of a complete physical, mental and social wellbeing. Okay, इसे हम प्रॉपर हेल्थ बोलेंगे, इसे एक हम हेल्दी बंदा बोलेंगे। ओके, इसे हम एक हेल्दी पर्सन बोलेंगे। कैसा बंदा होना चाहिए? Complete physical, mental and social wellbeing. भाई फिजिकली भी अच्छा हो, मेंटली भी अच्छा हो, ऐसा ना हो कि उसका दिमाग प्रॉपर तरीके से काम ना कर रहा हो, वो किसी को कुछ भी बोल रहा हो, और तो और सोसाइटी में भी अच्छे से रहना है, सोसाइटी में भी अच्छे से रहना, उसे हम प्रॉपर हेल्थ बोलेंगे, उसे हम प्रॉपर हेल्दी बंदा बोलेंगे। Okay, when people are healthy they are more efficient work. तो ऑब्वियसली अगर कोई भी हो, आप अगर हेल्दी हो तो ऑब्वियसली अच्छा काम करोगे, ज़्यादा काम करोगे, और ये सारी बातें कहीं ना कहीं हमारी कंट्री की इकोनॉमी के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। ओके, हेल्थ इज ऑल, और अगर आप हेल्दी हो तो ऑब्वियसली ज़्यादा जियोगे, ये तो कॉमन बात है। Okay, and maternal mortality rate भी कहीं ना कहीं कम होगा। ओके, और डाइट आपकी बैलेंस होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि जितना पाओ ठूसे जाओ। ओके, बैलेंस डाइट लेनी है आपको। देखो यार, आप अपने भोजन में, अपने खाने में लेते क्या हो?
हाँ वो अलग बात है, दाल चावल सब्जी रोटी जो भी लेते हो आप, लेकिन उसमें उसमें से क्या आप कंज्यूम करते हो? प्रोटीन, लिपिड, कार्बोहाइड्रेट, यही सारी चीज़ें लेते हो। और जैसे मिनरल हो गया, विटामिन्स हो गए एंड वाटर, तो ये सब तो ट्रेस अमाउंट में होते हैं जिन्हें डाइजेशन की ज़रूरत नहीं होती है, डाइजेस्ट करने की ज़रूरत नहीं होती, लेकिन ये सब भी हमें बैलेंस में लेना है, बैलेंस डाइट में ये सब भी रहने हैं। तो प्रोटीन आपको बराबर मात्रा में लेनी है, लिपिड लिपिड भी आपको बैलेंस लेना है, कार्बोहाइड्रेट वो भी बैलेंस होना चाहिए, मिनरल्स, विटामिन, वाटर, ये सब आपका बैलेंस होना चाहिए। And personal hygiene, personal hygiene भी ज़रूरी है and regular exercise very important to maintain good health. तो एक्सरसाइज, हाइजीन, साफ सफाई और योगा, ये सब बातें कॉमन है। Yoga has been practice since the immemorial time to achieve physical and mental health. तो आप बाबा रामदेव को देखते हो योगा के लिए कितना लोगों को प्रमोट करते हैं, ओके। और पिछले ज़माने मतलब बहुत पहले से योगा जो कि मेंटली और फिजिकली स्वस्थ रहने के लिए प्रचलित है। Awareness about disease and effect on different body infection. तो यार ये बातें भी आपको पता होनी चाहिए कि भाई कौन सी disease, ओके, इसके लिए आपको सचेत रहना होगा, सजग रहना होगा, ओके, इन सब बातों के लिए कि कौन सी disease हमारी कौन सी बॉडी को अफेक्ट करती है, कौन से बॉडी पार्ट को अफेक्ट करती है, क्या इसके साइन सिम्टम्स हो सकते हैं, बातें समझ रहे हो आप, ओके। तो ये सारी बातें आपको ध्यान रखनी है। वैक्सीनेशन, वैक्सीनेशन भी आपको टाइम टू टाइम करवाना है। देखो यार वैक्सीनेशन मीन्स क्या होता है, बात करें वैक्सीनेशन क्या होता है, ओके, बहुत नाम सुना है भाई वैक्सीनेशन, वैक्सीन लगवा लो टाइम टू टाइम। तो देखो यार वैक्सीनेशन होता क्या है, कोई एक ऐसा पैथोजन, पैथोजन हम किसे बोलते हैं जो disease कॉज कर रहा हो, ओके, पैथोजन हम किसे बोलते हैं जो disease कॉज कर रहा हो। तो कोई एक ऐसा पैथोजन जिसे हम मतलब एक तरीके से इस कंडीशन में पहुंचा दें किसी एक ऐसे पैथोजन को, चाहे फिर वो बैक्टीरिया हो, वायरस हो, फंगस हो, कोई भी हो, ओके, यही सब तो disease कॉज करते हैं ना, हाँ, तो उन्हें ही हम पैथोजन बोलते हैं। तो एक ऐसा पैथोजन जिसे हम ऐसी बदतर हालत में पहुंचा दें, ऐसी बदतर हालत में पहुंचा दें कि वो disease कॉज करने लायक ना बचे, उसे हम इस कंडीशन तक ला दें, ओके, मार पीट के। तो ऐसे के लिए हम करते क्या हैं, उसे हीट किल्ड कर देते हैं, ओके। तो हीट किल्ड करके ऐसे पैथोजन को हीट किल्ड करके किसी एक पेशेंट की बॉडी में डाल दिया जाता है कि भाई वो disease कॉज ना कर पाए, ओके, बातें ध्यान से सुनिएगा कि वो disease कॉज ना कर पाए। तो ये जो पेशेंट की बॉडी है ना, एट द एंड ये करेगी क्या कि इम्यूनिटी तो भाई जनरेट करेगी ही करेगी, इम्यूनिटी बना लेगी, कि मतलब रोग प्रतिरोधक क्षमता जो बॉडी के अंदर, जो बॉडी के अंदर पैथोजन आया है उसके अगेंस्ट ये एक्टिवेट हो जाएगी, और तो और उस टाइम एक्टिवेट हुई और तो और ये क्या बना लेगी, मेमोरी सेल बना लेगी। मेमोरी सेल बना ली तो मेमोरी सेल से आपको यहाँ पे नाम से कुछ बातें समझ में आ रही होंगी कि भाई उस टाइम पे तो ये लड़ा, उस टाइम पे तो ये लड़ा, लेकिन अगर ऐसा पैथोजन, ऐसा पैथोजन दोबारा हमारी बॉडी में आया तो मार के गिरा देना है। इसके लिए ये मेमोरी सेल भी बना लेती है। तो आपने कभी देखा होगा कि जो छोटे बच्चे होते हैं पाँच साल तक, उन्हें क्या करवाया जाता है, वैक्सीन, वैक्सीनेशन करवाया जाता है, टीके लगवाए जाते हैं। तो इसीलिए वो बच्चा बीमार नहीं है, वो बच्चा बीमार नहीं है पाँच साल तक, मतलब होता होगा लेकिन ऐसे ऐसे टीके लगवाए जाते हैं जो कि प्रेजेंट टाइम में बच्चा बीमार तो नहीं है लेकिन वैक्सीन लगवाई जाती है। तो यार होप है आपको यहाँ पे वैक्सीनेशन का मतलब समझ में आया होगा। बातें समझे आप, आनी चाहिए, बातें समझ में आनी चाहिए। वैक्सीनेशन, वैक्सीनेशन क्यों करवाया जाता है? Against infectious disease, okay, infectious disease के अगेंस्ट प्रॉपर तरीके से लड़ाई करने के लिए, ओके। और जो वेस्टेज है उनका प्रॉपर डिस्पोजल करना है, और जो मच्छर मक्खियां हैं उन्हें घर के अंदर आने से वर्जित करना है, उन्हें घर में नहीं आने देना है। कंट्रोल ऑफ वेक्टर, वेक्टर्स को हमें प्रॉपर तरीके से कंट्रोल करना है। Maintenance of hygienic food and water resources are necessary for achieving good health. तो यार ये सारी बातें ध्यान रखिएगा अगर आपको अपनी सेहत अच्छी खासी रखनी है तो, ओके। हम जानेंगे कैसे कि हमें कोई disease है, हम बीमार हैं, हम हेल्दी नहीं हैं, ये सारी बातें हम कैसे जानेंगे? तो यार सिंपल सी बात है, जब हमारी बॉडी का कोई एक या फिर उससे ज-, मतलब कोई वन या वन मोर ऑर्गन प्रॉपर तरीके से काम करना बंद कर देंगे, कोई भी ऑर्गन सिस्टम है अगर वो मतलब अफेक्टेड है, ओके, जैसे अफेक्टेड है तो उसके कई सारे साइन सिम्टम्स होंगे, बातें समझ रहे हो आप। जैसे कि हमारे पेट में कोई प्रॉब्लम है, जैसे कि हमारे पेट में कोई प्रॉब्लम है तो ऑब्वियसली डाइजेस्टिव सिस्टम से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम होगी होगी। और जैसे कि हमारे लंग्स में कोई दिक्कत आ गई तो हमारे रिस्पायरेटरी सिस्टम से रिलेटेड कोई ना कोई प्रॉब्लम आएगी ही आएगी, उसके ढेर सारे साइन सिम्टम्स देखने के लिए मिलेंगे। तो ऐसे में हम कह सकते हैं कि भाई हम हेल्दी नहीं हैं, हमें कोई disease है। Disease can be broadly grouped into infectious, तो ऑब्वियसली disease इन्फेक्शियस भी हो सकती है एंड नॉन इन्फेक्शियस भी हो सकती है। तो जैसा कि मैंने बताया कि आप कैसे जानोगे कि इन्फेक्शियस disease कौन सी है, disease which are easily transmitted from one person to another, तो इसे हम क्या बोलेंगे, इन्फेक्शियस disease बोलेंगे। इन्फेक्शियस disease जो कि एक बंदे से दूसरे बंदे में आसानी से पहुंच जाए उसे हम क्या बोलते हैं, infectious disease. Infectious disease are very common and every one of us suffer from this sometimes or other. तो ऐसी ढेर सारी disease हैं किसी को अगर मान लो फीवर, जैसे कि टाइफाइड, मलेरिया, अगर मानती हूँ मानती हूँ ये सब नहीं हुआ होगा तो भाई कॉमन कोल्ड तो सबको एक ना एक बार ज़रूर हुआ होगा। मानते हो बात? हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल माननी पड़ेगी बात, माननी पड़ेगी। क्या मतलब सबको होता ही है भाई, सीजन चेंज हुआ नहीं कि कॉमन कोल्ड हो जाता है। अगर जिनका इम्यून सिस्टम थोड़ा कम सही है, थोड़ा कम काम कर रहा है इम्यून सिस्टम, सीजन चेंज हुआ नहीं कि कॉमन कोल्ड होना ही होना है। और कुछ इन्फेक्शियस disease ऐसी हैं जो कि भाई बहुत ज़्यादा खतरनाक है। इन्फेक्शियस disease की ही बात कर रही हूँ। कॉमन कोल्ड तो हाँ चलो ठीक है, कॉमन है भाई, लेकिन कुछ ऐसी disease हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा, मतलब उसके नाम में ही है कि भाई मैं बहुत खतरनाक हूँ, एड्स, ओके, इन्फेक्शियस disease ही है तो बच के रहना। Okay, among non infectious disease, non infectious disease की बात करें तो लाइक दैट कैंसर, तो कैंसर भी एक ऐसी बीमारी है, मान, मानती हूँ नॉन इन्फेक्शियस disease है, लेकिन भाई डेथ तक पहुंचा देती है, मृत्यु करवा के छोड़ती है। ऐसा नहीं है कि मतलब मृत्यु करवाएगी ही, लेकिन अगर अर्ली अर्ली स्टेज में इसकी मतलब ये जो कैंसर अगर अर्ली स्टेज में मतलब अच्छा उपचार दिया गया तो ऐसा नहीं है कि मर ही जाना है। Okay, drug and alcohol abuse are also affect our health adversely. तो भाई ड्रग, अल्कोहल, चरस, गांजा जो भी होता है ये सब भी कहीं ना कहीं हमारे हेल्थ को अफेक्ट करते हैं, लेकिन नॉन इन्फेक्शियस disease है, ध्यान रखिएगा। तो अब इसमें नॉन इन्फेक्शियस, इन्फेक्शियस में तो आप यही देखिए ना कि एक, एक पर्सन से दूसरे पर्सन में ईजिली ट्रांसमिट हो जाए। तो जैसे ये अल्कोहल हो गया, ड्रग हो गया, चरस, गांजा, अफीम, हीरोइन, तो ये तो एक बंदे से दूसरे बंदे में ईजिली ट्रांसमिट नहीं हो सकता है ना। अब ऐसा तो है नहीं कि अगर सपोज कोई अल्कोहल का सेवन कर रहा है तो सामने बैठा इंसान भी इससे अफेक्टेड हो जाएगा, वो भी पीने लग जाएगा, ऐसा तो होता नहीं है। ओके, तो कॉमन कॉमन सी बात है, infectious disease, non infectious disease. Okay, and now we are talk to about common disease in human. अब हम क्या पढ़ते हैं, common disease in human. Okay, तो आपको मैं बात बताऊं कि आपके अगल बगल, आपके अगल बगल ना मतलब एकदम से पूरा वो फैला हुआ है, आ, मतलब आतंकवादी हैं, एकदम से आतंकवादी हैं जो कि आप पे आक्रमण करना चाहते हैं। ओके, बातें ध्यान से सुनिएगा। आप पे तो वो आतंकवादी कौन कौन से हैं, वो आतंकवादी कौन कौन से हैं, bacteria, viruses, fungi, protozoans, helminthes. तो ये आप पे अटैक करना चाहते हैं और इनकी मंशा बस इतनी है, ये जो bacteria, fungi, virus, protozoans, helminthes, मैं आपको बताऊं कि इनकी मंशा बस इतनी है कि आपको देखते हैं तो इन्हें लगता है कि भाई मैं इसकी बॉडी में इंटर कर जाऊं, ये सब आतंकवादी हैं, इन्हें लगता है कि मैं आपकी बॉडी में इंटर कर जाऊं और आपकी बॉडी में इंटर करने के बाद, इंटर करने के बाद वहां पे डिवीजन करूं, डिवीजन करने के बाद इसकी बॉडी से जो न्यूट्रिशन है उसे मैं ले लूं, क्योंकि ये होते क्या है, ये आपकी बॉडी पे आश्रित हैं, ये, ये अपना खाना पानी खुद नहीं बनाते हैं। तो ये क्या करते हैं, आपकी बॉडी का जो न्यूट्रिशन होगा ये सक करेंगे और आप बस पड़े रहो। ओके, तो यहाँ पे जैसा कि आपने देखा कौन कौन होते हैं, bacteria, virus, fungi, pathogen, helminthes could cause disease in in man. Okay, जो कि इंसानों में disease कॉज कर सकते हैं इजीली, तो इनसे बच के रहना है। ओके, वैसे तो ये सारे बचने बचाने वाले काम तो हमारे इम्यून सिस्टम प्रॉपर तरीके से कर लेते हैं, लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि हमारे इम्यून सिस्टम में थोड़ी सी इम्यून सिस्टम को भी मतलब हिला के रख देते हैं, तो हमें डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत पड़ती है। और कभी-कभी तो होता है हमारे इम्यून सिस्टम खुद ही निपट लेता है। Okay, causing organism called pathogen, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया है कि जो ऑर्गेनिज्म disease कॉज करे आप में, जो ऑर्गेनिज्म आपके बॉडी का न्यूट्रिशन सक करे, उसे हम क्या बोलते हैं, pathogens. All parasites are there for pathogens as they cause harm to host by living in और या फिर ऑन। ओके, बातें ध्यान से सुनिएगा। पैथोजन, पैथोजन जो कि हमारी बॉडी के अंदर भी मतलब जाके disease कॉज कर सकते हैं या फिर हमारी बॉडी के ऊपर रह के भी disease कॉज कर सकते हैं। तो अगर हमारी बॉडी के अंदर जा रहे हैं तो उन्हें हम क्या बोलते हैं, इंडोपैरासाइट। अगर हमारी बॉडी के ऊपर हैं तो उन्हें हम क्या बोलते हैं, एक्टोपैरासाइट। तो जैसे कि यहाँ पे आप फंगस देख रहे हो, ये एक्टोपैरासाइट होते हैं। ओके, जैसा कि वायरसेस, वैसे यहाँ पे फंगस का disease कॉज करते हैं। फंगस जैसे कि रिंग वॉर्म वगैरह हो गया। बैक्टीरिया, बैक्टीरिया का disease कॉज करता है, typhoid, plague, okay, dysentery. And यहाँ पे आप देख रहे हो वायरस, वायरस वगैरह, कॉमन कोल्ड हो गया एंड निमोनिया हो गया, ये सारी disease कॉज करते हैं। फंगस तो मैंने तो आपको बताया है कि जैसे रिंग वॉर्म वगैरह हो गया। And protozoans, protozoans, malaria, dysentery, helminthes, तो ये सब disease कॉज करना ही इनका काम है, इनका धर्म है। Okay, the pathogens can enter our body by various means, multiply and interfere with normal vital activities. तो ये जो पैथोजन है ना भाई, अपने लिए बड़े हार्मफुल हैं, आपकी बॉडी के लिए बड़े हार्मफुल हैं। वैसे ये बातें आपको समझ में आई कि हम एक्टोपैरासाइट किसे बोलेंगे, इंडोपैरासाइट किसे बोलेंगे, ये हमारी बॉडी को कैसे हार्म पहुंचा रहे हैं हमारी बॉडी के अंदर या हमारी बॉडी के ऊपर। जैसे कि ये आ, कौन सा, हाँ, ये प्लेटीहेलमिन्थस होता है, प्लेटीहेलमिन्थस, ये टीनिया सोलियम, टीनिया सोलियम, तो इसे हम क्या बोलेंगे, इंडोपैरासाइट, क्योंकि ये क्या करता है, ये सीधे टारगेट कहाँ करता है, हमारी इंटेस्टाइन में। ये हमारे इंटेस्टाइन को टारगेट करता है, हमारे इंटेस्टाइन में जाता है और हमारे पूरे डाइजेस्टिव, हमारे पूरे डाइजेस्टिव सिस्टम की ऐसी की तैसी कर देता है। और फिर उसके बाद बहुत सारे साइन एंड सिम्टम्स हमें देखने के लिए मिलते हैं। आगे सारी बातें देखते हैं। ओके, तो यहाँ पे जैसा कि हमें पता है कि ये हमारी बॉडी में अगर इंटर कर गए तो हमारी जो आ, मतलब नॉर्मल एक्टिविटी है, नॉर्मल एक्टिविटी है उनमें कहीं ना कहीं जाके उंगली करेगा, उन्हें मतलब प्रॉपर तरीके से काम नहीं करने देगा। ओके, और जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये हमारी बॉडी में घुसे तो मल्टीप्लाई करेंगे ही करेंगे, और मल्टीप्लाई ये कर गए, ढेर सारे नंबर में हो गए, तो हमारी बॉडी का न्यूट्रिशन ये लेने लग जाएंगे, resulting in morphological and functional damage. तो ये तो भाई अगर बॉडी के इंटर, अंदर इंटर किए तो डैमेज तो करेंगे ही करेंगे। ओके, मैं यहाँ पे आपको एक बात बताऊं कि ये जो पैथोजन होते हैं ना, इनके पास एडाप्टेशन की टेक्निक होती है। Pathogen have to adaptation technique according to environment of host. तो ये जैसा मतलब इन्वायरमेंट होगा किसका, होस्ट का, होस्ट जो है, होस्ट की बॉडी का जैसा इन्वायरमेंट होगा उसी हिसाब से अपनी बॉडी को अडॉप्ट कर लेंगे। ओके, जैसे कि मैं आपको बताऊं, जैसे हम यहाँ पे टीनिया सोलियम की ही बात कर रहे थे, टीनिया सोलियम, तो अब सपोज ये कहाँ जा रहा है, आपके इंटेस्टाइन में जा रहा है। तो अब, अब क्या होता है कि आपके स्टमक का, आपके स्टमक का पीएच क्या होता है, लो होता है, एसिडिक नेचर होता है due to H C L. Okay, H C L के कारण आपके जो पेट का, अ, पीएच होता है वो लो होता है। तो ये इनमें क्या होता है, ये भी अपनी बॉडी का ये ऐसे बन जाते हैं कि ये लो पीएच में सर्वाइव कर सकें, एसिडिक नेचर में सर्वाइव कर सके। अब देखिए, अब जैसे हम टीनिया सोलियम की बात कर रहे थे, टीनिया सोलियम की बात कर रहे थे तो इनके पास क्या होता है, एक हुक होता है। आपने देखा होगा, मैंने आपको बताया प्लेटी हेलमिन्थीज वाले लेक्चर में, तो वहाँ पे मैंने आपको बताया ऐसे ऐसे होता है टीनिया। तो यहाँ पे इनके पास क्या होते हैं, ढेर सारे हुक लगे होते हैं, यहाँ पे हुक्स लगे होते हैं, जिससे क्या करता है, ये आपके इंटेस्टाइन में जाता है, इस हुक्स के थ्रू आपके इंटेस्टाइन में अटैच हो जाता है। यहाँ पे लगे होते हैं सकर्स, यहाँ पे लगे होते हैं सकर्स। तो आपकी बॉडी में जो फूड आया है, आपने जो भी लिया है फूड, आपने क्या लिया, कार्बोहाइड्रेट लिया, लिपिड लिया, प्रोटीन लिया, तो आप जब उसे पूरा मतलब अच्छे से डाइजेस्ट कर लेते हो, न्यूट्रिशन अब बन गया, तो ये क्या करते हैं, न्यूट्रिशन को सक कर लेते हैं। न्यूट्रिशन को सक करके ये अपनी बॉडी में डाल लेते हैं और एनर्जी लेते रहते हैं, आपकी बॉडी में पड़े रहते हैं। तो ये उसी हिसाब से अपनी बॉडी को, अपनी बॉडी को उसी हिसाब से बना लेते हैं कि मैं इस इन्वायरमेंट में रह सकूं। Pathogens have to adapt to live within the environmental of the host. For example, example जैसे कि एग्जाम्पल जैसा कि मैंने आपको एक बहुत ही अच्छा सा एग्जाम्पल दिया है, होप है आपको समझ में आया होगा। For example, the pathogen that enter the gut must know a way of surviving in the stomach. तो इनके पास गट भी होता है जैसा कि मैंने आपको भी बताया, और ये लो पीएच में भी सर्वाइव कर सकते हैं and resisting the various digestive enzyme, और इतने सारे जो एंजाइम रिलीज होते हैं उनमें सब में भी ये रह सकते हैं, खुद को उसी हिसाब से ये बना लेते हैं। और अगर ये सपोज ये लो पीएच में मतलब एसिडिक नेचर में नहीं रह सकता है, एसिडिक नेचर में नहीं रह सकता है, एसिडिक नेचर में अगर नहीं रह सकता है तो वहीं जाके मर जाएगा, कोई मतलब ही नहीं है। ओके, A few representative member from different group of pathogenic organ organisms are discussed here along with the disease caused by them. तो अब आगे वो सारी बातें हम करते हैं कि ऐसा कौन सा पैथोजन है, क्या disease कॉज करता है, क्या उसके साइन एंड सिम्टम्स हो सकते हैं। तो यार मैं आपको बताऊं कि आपके एग्जाम में ना, आपके एग्जाम में यहाँ से कुछ बातें ज़रूर पूछी जाएंगी कि भाई कौन से पैथोजन से कौन सी disease होती है। वैसे तो ये सारी बातें ना मैं आपको खुद, मैं, मैं पर्सनली बता रही हूँ कि मैं आपको एक चार्ट प्रोवाइड करवाऊंगी जिसमें सारे पैथोजन होंगे, क्या disease कॉज करते हैं, कौन से ऑर्गन को अफेक्ट करते हैं, क्या साइन एंड सिम्टम्स होते हैं। और वैसे तो एक ही दो टेस्ट हैं आप में, आपके बुक में, उनके टेस्ट क्या-क्या हो सकते हैं। आपके NCERT में एक ही दो टेस्ट हैं, ज़्यादा टेस्ट है नहीं कि हाँ ओके। तो आपको यहाँ पे ये सारी बातें याद रखें और यहाँ से एक ना एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में ज़रूर आएगा। ओके, तो यहाँ पे अब ये सारी बातें हम करते हैं। साल्मोनेला टाइफी, तो यहाँ पे साल्मोनेला टाइफी, यहाँ से एक बात आपको समझ में आ रही हो, हो ना हो, ये टाइफाइड ही कॉज करेगा। Okay, Salmonella typhi is a pathogenic bacterium. तो यहाँ पे आपको एक बात और समझ में आ रही है कि ये बैक्टीरियल disease है, ये बैक्टीरिया है। ओके, तो यहाँ पे होता क्या है, न, ये जो टाइफाइड है, टाइफाइड से ह्यूमन बींग्स में फीवर आ जाता है। Okay, this pathogen generally enters in the small intestine. Okay, मैंने आपको क्या बताया कि कौन से ऑर्गन पे जाके अटैच होगा, स्मॉल इंटेस्टाइन। अब स्मॉल इंटेस्टाइन पे जा रहा है तो होना हो, एक बात आपको यहाँ पे और समझ में आ रही है, स्मॉल इंटेस्टाइन कैसा ऑर्गन है आपका, डाइजेस्टिव सिस्टम का ऑर्गन है ना। तो अगर भाई डाइजेस्टिव सिस्टम का ऑर्गन है तो यहाँ पे डाइजेस्टिव सिस्टम भी आपका कहीं ना कहीं अफेक्ट होगा, डाइजेशन प्रॉपर तरीके से नहीं हो पाएगा, है ना। तो यहाँ पे क्या होता है, ये जो मतलब स्मॉल इंटेस्टाइन में आपके पहुंचा कैसे, ये बात देखते हैं हम। ये जो साल्मोनेला टाइफी है, जो बैक्टीरिया है आपके स्मॉल इंटेस्टाइन में कैसे पहुंचा, कंटामिनेटेड फूड एंड वाटर, जैसा कि मैंने आपको बताया कि भाई फूड एंड वाटर आपका कंटामिनेटेड नहीं होना चाहिए, फ्रेश होना चाहिए, साफ सुथरा होना चाहिए। अगर आप कंटामिनेटेड फूड वाटर ये सारी चीज़ें लोगे तो क्या होगा, ऐसे ही साल्मोनेला टाइफी या फिर कोई वायरस जाके आपके स्मॉल इंटेस्टाइन में जाके बैठ जाएगा एंड disease कॉज करेगा लाइक दैट टाइफाइड। फिर आपको क्या देखने के लिए मिलेंगे, उसके साइन एंड सिम्टम्स देखने के लिए मिलेंगे। साइन एंड सिम्टम्स क्या देखने के लिए मिलेंगे आपको, इसमें होगा क्या, हाई फीवर होगा आपको, 39 डिग्री सेल्सियस से लेके 40 डिग्री सेल्सियस तक ये फीवर पहुंच सकता है। ओके, और अगर आपको फीवर है तो ऑब्वियसली आपको वीकनेस देखने के लिए मिलेगी। अब वीकनेस क्यों, मैंने आपको बताया ना कि भाई ये सारा न्यूट्रिशन अगर ये सक कर ले जा रहा है, जो पैथोजन आया है, जो पैथोजन है वो सारा न्यूट्रिशन सक कर जा रहा है, तो वीकनेस तो कॉमन बात है भाई। और स्टमक पेन भी होगा, जैसा कि मैंने आपको बताया कि कहीं ना कहीं अगर आपका digestive system, small intestine, small intestine affect हो रहा है तो डाइजेस्टिव सिस्टम तो स्टमक पेन भी आपको देखने के लिए मिलेगा। और हाँ, मैं आपको बताऊं, इस स्मॉल इंटेस्टाइन से ना, स्मॉल इंटेस्टाइन से ये ब्लड के थ्रू, ब्लड के थ्रू, ब्लड के थ्रू अदर ऑर्गन में भी, अदर ऑर्गन में भी ये पहुंच जाएगा। ओके, बातें ध्यान से सुनिएगा। और फिर उसके बाद कहीं ना कहीं कॉन्स्टिपेशन भी आपको देखने के लिए मिलेगा, हेडेक और भूख प्यास नहीं लगेगी आपको। तो ये इसके कुछ कॉमन साइन एंड सिम्टम्स हैं, कौन सी disease, टाइफाइड के। ओके, तो ध्यान रखिएगा, अगर आपको कभी ऐसा होता है तो इसे थोड़ा सीरियस लीजिएगा। Okay, intestinal perforation and death, तो यार याद रखिएगा इसे, इस disease को हल्के में मत लीजिएगा कि भाई बुखार ही तो है, कॉन्स्टिपेशन ही तो है, स्टमक पेन ही तो है, हेडेक है, वीकनेस ही तो थोड़ी लग रही है। तो यार ये सारे सिम्टम्स अगर कहीं दिखते हैं तो उसको थोड़ा सीरियस लीजिएगा, क्योंकि कहीं ना कहीं डेथ की तरफ भी ये ले जाके पहुंचा सकता है। ओके, क्यों क्यों? क्योंकि suppose this is your intestine, अब इंटेस्टाइन में ये जो मैट मटेरियल है ना, ये मटेरियल है, ये बैक्टीरिया ये कर क्या देता है, यहाँ पे छोटे-छोटे पोर बना देता है आपके इंटेस्टाइन में। ओके, जब थर्ड फोर्थ स्टेज पे पहुंचा देता है तो यहाँ पे छोटे-छोटे पोर बना देता है और यहाँ के जो मटेरियल होते हैं ये बाहर निकलने लगते हैं। एट the end ये कहाँ तक पहुंचा देता है, डेथ तक की सफ़र करवा देता है। तो इसके लिए एक टेस्ट होता है विडाल टेस्ट, जो कि करवा लीजिएगा अगर ऐसा <laughs> मतलब भगवान करे ऐसा ना हो आपको, लेकिन भाई आपके एग्जाम में आएगा तो कौन सा टेस्ट होता है, विडाल टेस्ट, जिससे आप जो है कंफर्म कर सकते हो कि टाइफाइड फीवर है या नहीं, या फिर ऐसे ही कोई फीवर है। तो विडाल टेस्ट के थ्रू आप ये बात जान सकते हो प्रॉपर तरीके से कि टाइफाइड फीवर है या फिर मलेरिया है, कैसा फीवर है, क्या है। एक लेडी थी मैरी मिलन, कौन सी लेडी थी, मैरी मिलन। तो इनका निकनेम पता है क्या था, टाइफाइड मैरी। क्यों क्यों? क्योंकि ये, ये तो मतलब प्रोफेशनली, ये प्रोफेशनली एक कुक थी जो कि खाना पानी बहुत अच्छा बनाती थी। ओके, तो ये क्या कि मतलब बहुत बहुत लंबे टाइम तक, बहुत लंबे टाइम तक टाइफाइड की कैरियर रह चुकी हैं। ओके, दैट्स वाई इन्हें क्या बोला जाता है, टाइफाइड मैरी। इनका टाइफाइड सॉरी मैरी मिलन को क्या बोला जाता है, टाइफाइड मैरी। ओके, क्यों? क्योंकि एक लंबे समय तक इन्होंने टाइफाइड स्प्रेड किया था खाना देने के साथ साथ। ओके, अब हम यहाँ पे कुछ और बैक्टीरियल disease देख लेते हैं, like that pneumonia. Okay, pneumonia भी किससे होती है? निमोनिया भी एक बैक्टीरियल disease होती है। और कौन से बैक्टीरिया से होती है? स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया। ओके, कौन से बैक्टीरिया से? Streptococcus pneumoniae and Haemophilus influenza. Okay, तो ये दोनों नाम याद रखिएगा। ये both are responsible for the disease pneumonia in human which infect alveoli. तो यार आप रिस्पायरेटरी सिस्टम में देखे होगे, रिस्पायरेटरी सिस्टम में आप पढ़े होगे लंग्स, है ना, तो आपको लंग्स में क्या देखने के लिए मिला होगा? एल्वियोलाई। क्या देखने के लिए मिला होगा? एल्वियोलाई। एल्वियोलाई का काम क्या होता है? गैसेस का एक्सचेंज करना, गैसेस का एक्सचेंज करना, O2 को इन करना एंड सी ओ टू को बाहर कर देता है, सी ओ टू को बाहर कर देता है एंड ओ टू को एल्वोलाई में लेता है और एल्वोलाई में लेके आपकी ब्लड के थ्रू, ब्लड के थ्रू आपके एक एक ऑर्गन में, ओके, एक आपकी बॉडी के एक एक ऑर्गन में प्रॉपर तरीके से ब्लड का सर्व मतलब पहुंचा देता है एल्वोलाई। ओके, तो यहाँ पे एक्चुअली होता क्या है, ओके, ध्यान से सुनिएगा बातें। निमोनिया में होता क्या है, लंग्स अफेक्ट होता है। निमोनिया में होता क्या है, लंग्स अफेक्ट होता है। भाई लंग्स में ही तो प्रेजेंट है ना एल्वोलाई, तो ऑब्वियसली हम बोल सकते हैं लंग्स अफेक्ट होता है। तो मैं आपसे क्या बात कर रही थी कि इसमें एक्चुअली होता क्या है कि ये जो आपके एल्वोलाई है ना, आपकी जो लंग्स के एल्वोलाई है, इसमें क्या हो जाता है, एयर के बजाय फ्लूइड फिल्ड हो जाता है। ओके, क्या फिल्ड हो जाता है, फ्लूइड फिल्ड हो जाता है। ओके, ये ये सैक कैसे होते हैं, एल्वोलाई एयर फिल्ड सैक होते हैं, एयर फिल्ड सैक होते हैं। Okay, as a result of the infection the alveoli get filled with the fluid leading the severe problems in respiration. तो ऑब्वियसली अगर आपके एल्वोलाई में, अगर आपके एल्वोलाई में फ्लूइड फिल हो गया है, ओके, फ्लूइड फिल्ड हो गया है, तो वहाँ पे क्या होगा, ऑब्वियसली आपका मतलब रिस्पायरेशन में दिक्कत होगी। हाँ जी बिल्कुल होगी, आप मतलब रिस्पायरेटरी सिस्टम प्रॉपर तरीके से काम नहीं कर रहा होगा। और यहाँ पे अगर आप सिम्टम्स की बात करो तो सिम्टम्स में आपको फीवर देखने के लिए मिलेगा, जुकाम उखाम अच्छा खासा देखने के लिए मिलेगा, कफ और सिर दर्द भी होगा। और कुछ केसेस में लिप्स एंड फिंगर नेल्स ये कैसे हो जाते हैं, ग्रे हो जाते हैं, ब्लूइश हो जाते हैं, नीले कलर में पड़ जाते हैं। और ऑब्वियसली एक हेल्दी पर्सन, एक हेल्दी पर्सन भी इन्फेक्ट हो सकता है। एक हेल्दी पर्सन कैसे इन्फेक्ट हो सकता है, by inhaling the droplets, droplets air aerosols release by the infected person और even by the sharing glasses and utensils with an infected person. तो इन्फेक्टेड पर्सन से थोड़ी दूरी बना के रखनी है। ओके, बातें समझ रहे हो आप। अगर कोई निमोनिया से इन्फेक्टेड है तो उसके आसपास बहुत ज़्यादा ऐसे नहीं रहना है कि हाँ अगर वो छींकता खांसता है तो उसकी ड्रॉपलेट्स आप तक पहुंच सके। सो प्रॉपर तरीके से आपको मास्क वगैरह लगा के रखना है। ओके, और जैसे यहाँ पे आप देख रहे हो इवन बाय शेयरिंग ग्लासेस, तो दैट्स वाई मैं आपको बोल रही हूँ कि भाई प्रॉपर तरीके से हाथ वाथ धुलते रहा करो। ओके, और डायसेंट्री, प्लेग, डिप्थीरिया ये सब भी कैसे disease हैं, बैक्टीरियल disease हैं। यहाँ पे कैसी डायसेंट्री बोली जा रही है, बैक्टीरियल डायसेंट्री है, नॉट अमीबॉइड डायसेंट्री। ओके, तो यहाँ पे आप थोड़ा सा देख के मतलब बातें थोड़ा माइंड करिएगा कि यहाँ पे आपको दो तरीके की डायसेंट्री देखने के लिए मिलेगी। एक डायसेंट्री ऐसी देखने के लिए मिलेगी जो अमीबॉइड डायसेंट्री होगी, जो कि कैसी disease होगी, प्रोटोजोअन disease होगी। तो याद रखिएगा अगर डायसेंट्री दिया जा रहा है, अगर अमीबॉइड है, प्रोटोजोअन है, तो ऐसे तो दोनों हो सकता है, अमीबॉइड डायसेंट्री भी होती है, प्रोटोजोअन डायसेंट्री भी होती है। तो यहाँ पे अगर ऐसा है तो यहाँ पे अमीबियासिस देखने के लिए मिलेगा आपको, अगर प्रोटोजोअन है तो अमीबियासिस देखने के लिए मिलेगा, तो फिकर नॉट। ओके, आगे देखते हैं। यहाँ पे कुछ वायरल disease हैं। ओके, कुछ जैसे कि कॉमन कोल्ड वगैरह हो गया। तो मैंने आपको बताया कि भाई कॉमन कोल्ड के साइन सिम्टम से तो भाई सब चिर परिचित होंगे एकदम अच्छे तरीके से, प्रॉपर तरीके से, बिकॉज ऑफ वैसे ही हो ना, नहीं तो हर सीजन में लगभग सबको हुआ ही रहता है। Many viruses also cause disease in human belong rhino virus. और यार मैं आपको बताऊं, राइनो वायरस कोई इकलौता नहीं चलता, मतलब अकेले नहीं चलता, ये एक बंच में चलता है, ग्रुप में चलता है। राइनो वायरस, राइनो वायरस को हम बोल सकते हैं, rhino virus is a group of virus. Okay, इसे हम क्या बोल सकते हैं, group of virus which cause the most infectious human elements like common cold. Okay, तो भाई कॉमन कोल्ड से सब बाकायदा चिर परिचित हैं, बताने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन हाँ फिर भी हम कुछ बातें देखते हैं। They infect nose and respiratory passage but not lungs. Lungs कहाँ पे इन्फेक्ट हो रहा था? लंग्स कहाँ पे इन्फेक्ट हो रहा था भाई? Bacterial disease, bacterial disease pneumonia में। ओके, बैक्टीरियल disease निमोनिया में, जो कि किससे हो रही थी? बैक्टीरिया से। ओके, तो यहाँ पे क्या हो रहा था, यहाँ पे, यहाँ पे हमारा लंग्स, लंग्स इन्फेक्ट हो रहा था, लेकिन कॉमन कोल्ड में क्या हो रहा है, respiratory passage, respiratory passage affect हो रहा है। ओके, रिस्पायरेटरी पैसेज इन्फेक्ट हो रहा है, नोज इन्फेक्ट हो रही है, लेकिन अगर बात की जाए लंग्स की तो, तो ध्यान रखिएगा बट नॉट द लंग्स। तो यहाँ पे वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में आपसे पूछा जाएगा ऐसे क्वेश्चन। ओके, ध्यान रखिएगा ऐसे question. Okay, the common cold is characterised by nasal congestion. आपकी नाक बंद हो जाती है या फिर मतलब जब खुलती है तो प्रॉपर तरीके से खुल भी जाती है, गला मतलब गला थोड़ा खराश रहता है, हॉर्सनेस, कफ, सिर दर्द भी बराबर रहता है, थकावट भी रहती है, और ये लगभग तीन से सात दिन आराम से ले लेता है, हफ्ते भर। तीन दिन तो मतलब एकदम पीक पॉइंट वाला होता है जो जुकाम होता है कॉमन कोल्ड, तीन, तीन चार दिन तो एकदम पीक पे होता है, फिर उसके बाद धीरे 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 ठीक होता है। और एक अच्छा खासा इंसान, एक अच्छा खासा इंसान कैसे मतलब इन्फेक्ट हो सकता है? अगर कोई इन्फेक्टेड पर्सन है तो उसकी ड्रॉपलेट्स, ड्रॉपलेट्स, कफ, अगर वो छींकता है तो उसकी ड्रॉपलेट्स से दूर रहना है। Infected person are either inhaled directly to transmitted through the contaminated objects such as pen, book, cup, notebook, computer, keyboard और माउस। तो मतलब ऐसा कोई भी ऑब्जेक्ट है, ओके ध्यान रखिएगा, ऐसा कोई भी ऑब्जेक्ट है जिसपे मतलब कि इन्फेक्टेड पर्सन के ड्रॉपलेट्स या फिर आ, कफ वगैरह हो, तो वहाँ पे इसके जो वायरसेस होते हैं, जो राइनो वायरस आप देख रहे हो, ये प्रॉपर तरीके से प्रेजेंट होगा, जो कि आपको इन्फेक्ट कर सकता है एक अच्छे खासे इंसान को, एक हेल्दी इंसान को। Okay, अब हम बात करते हैं प्रोटोजोअन disease के बारे में, और ये प्रोटोजोअन disease कौन सी है? मलेरिया, जो कि किस प्रोटोजोआ से होती है? प्लाज्मोडियम के थ्रू होती है। किसके थ्रू होती है? प्लाज्मोडियम के थ्रू होती है। और ये जो प्रोटोजोआ है इसके दो तीन रिश्तेदार भी हैं। कौन कौन से? Plasmodium vivax, Plasmodium malaria, Plasmodium falciparum. Okay, तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा जो मैलिग्नेंट मलेरिया होता है, जो मैलिग्नेंट मलेरिया होता है वो किससे होता है? प्लाज्मोडियम फैल्सिपेरम से होता है। तो ध्यान रखिएगा बातें। ओके, जो मैलिग्नेंट मलेरिया होता है, जो मैलिग्नेंट मलेरिया होता है भाई ये काफ़ी ज़्यादा घातक हो सकता है। ओके, तो अभी हम यहाँ डायग्राम में देख लेते हैं इसका पूरा साइकिल, फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं। ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको बता दूं कि ये जो disease होती है, ये जो मलेरिया होता है, ये मॉस्किटो से फैलता है। कौन सा? एनाफिलिस, फीमेल एनाफिलिस के थ्रू फैलता है। तो यहाँ पे इसकी जो मतलब इन्फेक्शियस disease होती है, ओके सॉरी इन्फेक्शियस स्टेज जो होती है, इन्फेक्शियस स्टेट जो होती है वो क्या होती है? स्पोरोजोइट्स होती है। वो क्या होती है? स्पोरोजोइट्स होती है, infectious state. When the mosquito bites another human, sporozoites are injected with the bite. तो यहाँ पे इसकी माउथ में, मतलब इसके सलाइवा में, ये जो मॉस्किटो इसको इसके सलाइवा में क्या होता है? स्पोरोजोइट्स होता है। जब ये किसी ह्यूमन को बाइट करता है तो बाइट करने के साथ स्पोरोजोइट्स छोड़ देता है उसकी बॉडी में। ओके, तो वो उसकी बॉडी में जाते उस ब्लड के थ्रू, ब्लड के थ्रू स्पोरोजोइट्स कहाँ पे पहुंच जाता है? लीवर में पहुंच जाता है through the blood. Parasite sporozoites reach the liver through the blood. तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि उसके लीवर में पहुंच जाता है और लीवर में पहुंच के जो लीवर सेल्स होती हैं, जो हिपैटिक सेल्स होती हैं, वहां पे पहुंच के क्या करने लगते हैं, ये डिवीजन करने लगते हैं बहुत तेजी से, मतलब एकदम रैपिड तरीके, रैपिडली डिवीजन होने लगता है हिपैटिक सेल में। और एक टाइम ऐसा आता है जब इतनी छोटी सी सेल में ये डिवीज़न करते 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 रैपिडली डिवीज़न करते करते ऐसा टाइम आता है जब ये सेल को फाड़ देते हैं, सेल ब्रस्ट हो जाती है और ये क्या होते हैं, बाहर आ जाते हैं। The parasite reproduce asexually in liver cells. तो यहाँ पे एक बात और याद रखिएगा, ये कैसे रिप्रोड्यूस हो होते हैं भाई ह्यूमन में? एसेक्सुअली। ध्यान रखिएगा ये ह्यूमन में कैसे रिप्रोड्यूस करते हैं, एसेक्सुअली। ओके, मैं लिख भी देती हूँ ये कैसे रिप्रोड्यूस करते हैं, asexually in liver cells, bursting the cells and releasing into the blood. तो ऑब्वियसली यार अगर सेल फट रही है, ये पैरासाइट बाहर आ रहे हैं। मैंने आपसे पहले ही बताया था कि भाई ये सोचते क्या है, सोचते क्या है कि किसी ह्यूमन की बॉडी में इंटर कर जाऊं, वहां पे जाके, वहां पे जाके ढेर सारे बच्चे पैदा करूं, डिवीजन करूं, डिवीजन एंड डिवीजन, मतलब अपनी तादाद को बढ़ाऊं और इनका जो न्यूट्रिशन है, इनका जो फूड है, जो इनकी एनर्जी है, उसे मैं ले लूं। ओके, तो यहाँ पे देखते हैं जब ये ब्लड में पहुंच गए, अब तो भाई ये ब्लड में पहुंच गए और भी ज़्यादा खतरनाक वाली कंडीशन। अब ये ब्लड में पहुंच गए तो ब्लड की cell, this is a cell of blood, ये ब्लड सेल है। अब ब्लड के सेल में पहुंच के यहाँ पे भी डिवीजन स्टार्ट कर दिए, जैसे कि यहाँ पे लीवर की सेल में डिवीजन कर रहे थे तो यहाँ पे भी मल्टीप्लाई करते गए करते गए, रैपिडली एकदम डिवीजन कर रहे हैं। तो एक टाइम पे ऐसा आएगा कि जब भाई सेल पे सेल के अंदर जगह कम होने लग जाएगी, सेल ब्रस्ट हो जाएगी, सेल फट हो फट जाएगी। यहाँ पे भी एसेक्सुअली रिप्रोडक्शन ही करते हैं, एसेक्सुअली ही रिप्रोड्यूस करते हैं। तो मैंने आपको बताया कि भाई इन्हें याद रखिएगा कि ये जो आ, मतलब पैरो स्पोरोजोइट्स है, ये जो स्पोरोजोइट्स है ये ह्यूमन बॉडी में कैसे रिप्रोड्यूस करते हैं, तो एसेक्सुअली याद रखिएगा। ओके, एसेक्सुअली रिप्रोड्यूस करते हैं। Parasite reproduce asexually in red blood cell, आपको पता है। Bursting the red blood cell and causing cycle of fever and other symptoms, release the parasite, infect new red blood cell. तो याद रखिएगा अब ये ये पैरासाइट ये पैरासाइट अब आपके ब्लड में पूरी तरीके से मिल चुका है। ओके, ये पैरासाइट अब आपके ब्लड में एकदम से फैल गया है, तो यहाँ पे अब क्या होगा, ये आपके बॉडी का टेम्परेचर बढ़ा देगा। ये आपके बॉडी का टेम्परेचर, आपकी बॉडी का टेम्परेचर क्यों बढ़ जाएगा, यहाँ पे जो ये स्पोरोजोइट्स है एक टॉक्सिक एक टॉक्सिक सब्सटेंस रिलीज करेगा जिसका नाम क्या होगा, हीमोजोइन। क्या होगा, हीमोजोइन नाम होगा। ये जो स्पोरोजोइट्स है ये कैसा सब्सटेंस रिलीज कर रहा है, हीमोजोइन, जो कि कैसा है, टॉक्सिक है, टॉक्सिक है, दैट्स वाई आपकी बॉडी का टेम्परेचर बार बार बढ़ता है। ये जितनी बार आपने देखा होगा ना, मलेरिया का सिम्टम्स क्या होता है, बुखार चढ़ता है उतरता है, बुखार चढ़ता है उतरता है, यही तो होता है ना। तो ये बुखार जो मतलब फीवर है ये क्यों चढ़ता उतरता रहता है, इसी वजह से जब ये आपके ब्लड में, जब ये ये मतलब सेल ब्रस्ट हुई और ये स्पोरोजोइट्स ज़्यादा नंबर में है ना, ये स्पोरोजोइट्स आपके ब्लड में मिल गए तो फीवर हो गया। तो ये साइकिल जो है ये फीवर का चलता रहता है। ओके, अब यहाँ पे देखिए ये जो है गैमिट बनाने लग जाते हैं, अपने सेक्सुअल स्टेजेस पे आने लगते हैं। यहाँ पे गैमिट का फॉर्मेशन होने लग जाता है। कहाँ पे ये गैमिट का फॉर्मेशन हो रहा है, रेड ब्लड सेल में, ध्यान रखिएगा, मतलब कि ह्यूमन बॉडी में ही ये सेक्सुअल स्टेज में आ जाते हैं। ओके, सेक्सुअल स्टेज में आ जाते हैं मीन्स गैमिट का फॉर्मेशन कहाँ पे होता है, गैमिट का फॉर्मेशन कहाँ पे होता है, ध्यान रखिएगा हमेशा और हमेशा ह्यूमन बॉडी में। तो यहाँ पे दो चार बातें होती हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। तो एक तो मतलब कि ये जो इन्फेक्शियस स्टेट है कौन सी होती है, स्पोरोजोइट्स होती है। यहाँ पे टॉक्सिक सब्सटेंस क्या होता है जो कि स्पोरोजोइट्स रिलीज करता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा हार्मफुल होता है, जो कि अफेक्ट करता है क्या, हीमोजोइन। ओके, हीमोजोइन। और क्या पूछा जाएगा आपसे कि ह्यूमन बॉडी में, ह्यूमन बॉडी में स्पोरोजोइट्स जो ये पैरासाइट है कैसे रिप्रोड्यूस करता है, तो यार हमेशा याद रखिएगा एसेक्सुअली रिप्रोड्यूस करता है। और ये आके कहाँ पे पहुंचता है, आपके लीवर सेल में। ओके, आपके लीवर में। अब क्या हुआ यहाँ पे, ये जो सेक्सुअल स्टेज है, गैमेटोसाइट, गैमेट का फॉर्मेशन कहाँ हुआ? ह्यूमन ब्लड सेल में, ह्यूमन रेड ब्लड सेल में हुआ। अब ये गैमेटोसाइट, ओके, ये गैमेटोसाइट कहाँ है? ह्यूमन में है, अभी तो ह्यूमन में ही है। अब क्या होगा, अब कोई एनाफिलीज मॉस्किटो, अब कोई एनाफिलीज मॉस्किटो इस बीमार इंसान, इस जिसको मलेरिया हुआ हुआ है, ओके, जिसको मलेरिया है, इस इन्फेक्टेड पर्सन को आके अगर बाइट करता है, ओके, इस इन्फेक्टेड पर्सन को अगर आके बाइट करता है तो ये मॉस्किटो क्या होगा, ब्लड के साथ, ब्लड में ही तो है ये गैमेटोसाइट, इसकी सेक्सुअल स्टेजेस ब्लड में ही तो है, ओके। ये जो इन्फेक्टेड इंसान है इसकी बॉडी से जब ये मॉस्किटो एनाफिलीज, एनाफिलीज मॉस्किटो जब ब्लड सक करेगा, ब्लड सक करने के साथ साथ ये गैमेटोसाइट्स को भी सक कर ले गया, female gamete and male gamete, इस गैमेट को भी सक कर ले गया। Female mosquito takes up gametocyte with the blood meal, okay, ये अपने खाने के साथ साथ इन गैमेटोसाइट को भी सक कर ले गई। तो क्या होगा, एनाफिलीज मॉस्किटो है, ये एनाफिलीज मॉस्किटो के इंटेस्टाइन में क्या होगा, फर्टिलाइजेशन होगा। Fertilization and development take place in the mosquitoes intestine. तो याद रखिएगा, ये बातें आपसे पूछी जाएंगी आपके एग्जाम में, मे भी पूछी जाए, ओके, पूछी जाए ना पूछी जाए, ध्यान रखिएगा, ओके। स्पोरोजोइट्स हैं, इनका फर्टिलाइजेशन कहाँ हो रहा है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कहाँ हो रहा है, फीमेल एनाफिलीज की इंटेस्टाइन में, वहीं पे डेवलपमेंट हो रहा है, वहीं पे फर्टिलाइजेशन हो रहा है, वहीं पे ग्रोथ हो रही है, ओके। तो ध्यान रखिएगा। अब क्या होता है कि ये पहुंच जाते हैं आफ्टर फर्टिलाइजेशन, ये मेच्योर भी हो चुके हैं, देख रहे हैं आप, डेवलपमेंट भी हो चुका है इनका, डेवलपमेंट भी हो चुका है। तो ये कहाँ पहुंच गए, मॉस्किटो की गट में पहुंच गए, ओके, मॉस्किटो की गट में पहुंच गए। वहां पे क्या है, सेलेब्री ग्लैंड, जैसा कि आप देख रहे हो, मैच्योर इन्फेक्टेड स्टेज किसकी, स्पोरोजोइट्स की, स्पोरोजोइट्स की जो मैच्योर इन्फेक्टिव स्टेज है। मैंने आपसे क्या बात की कि इन्फेक्टिव स्टेज क्या होती है, स्पोरोजोइट्स होती है। तो ये इन्फेक्टिव स्टेज अब कहाँ पे पहुंच गई है, मॉस्किटो की सलाइवा में, मॉस्किटो की सलाइवा में पहुंच गई है। अब ये, अब ये जो मॉस्किटो है, मॉस्किटो की सलाइवा में, जिस मॉस्किटो की सलाइवा में स्पोरोजोइट्स है, अब ये मॉस्किटो जाके अगर किसी इंसान को, किसी अच्छे खासे इंसान को, मतलब कि जो कि इन्फेक्टेड नहीं है, किसी एक हेल्दी इंसान को जाके अगर काटता है, सॉरी काटती है, काटती है तो क्या होगा, ये स्पोरोजोइट्स को इसकी बॉडी में इंटर कर देगी, इंजेक्ट कर देगी एक हेल्दी पर्सन के। एक हेल्दी पर्सन की बॉडी में अगर स्पोरोजोइट्स जा रहा है तो वो थ्रू द ब्लड कहाँ पे पहुंच जाएगा, लीवर में पहुंच जाएगा। लीवर में पहुंचते ही लीवर की सेल में ये रैपिडली डिवीजन करने लगेगा और एक टाइम ऐसा आएगा जब सेल ब्रस्ट हो जाएगी। सेल के ब्रस्ट होते ही ये स्पोरोजोइट्स कहाँ पे पहुंच जा रहे हैं, ब्लड में पहुंच जा रहे हैं। और ब्लड में पहुंचते ही फिर ब्लड की सेल में डिवीजन स्टार्ट कर दिए। ब्लड की सेल में जब डिवीजन स्टार्ट किए तो एक टाइम ऐसा आएगा जब ये भी फट जाएगा। और यहाँ पे जब जैसे ही ये फटा, जैसे ये फटा, ये स्पोरोजोइट्स क्या रिलीज करेगा, एक टॉक्सिक सब्सटेंस जिसका क्या नाम है, हीमोजोइन, और ये हीमोजोइन आपकी बॉडी के टेम्परेचर को बढ़ा देगा। तो ये सारा साइकिल चलता रहेगा, चलता रहेगा जब तक कि आप की इम्यूनिटी प्रॉपर काम नहीं करने लग जाएगी या फिर आप डॉक्टर के पास नहीं जाओगे। Okay, let us take a glance at the life cycle of Plasmodium, figure 8.1। तो यार अभी ये सारी बातें हम देख के आ रहे हैं डायग्राम में, सारी बातें आप समझ भी चुके हो, बस हाँ एक ओवरव्यू यहाँ पे भी ले सकते हैं कि क्या कुछ बातें लिखी गई, इनका लिखना भी बेस्ट ना जाए। ओके, हम पढ़ लेते हैं। Okay, Plasmodium enters in the human body as a sporozoites. तो sporozoites, as we know, sporozoites is the infectious state. Okay, और ये कैसे जाता है ह्यूमन की बॉडी में, कैसे इंजेक्ट किया जाता है? जब कोई एनाफिलीज, जब कोई एनाफिलीज मॉस्किटो किसी एक हेल्दी ह्यूमन को काटता है, बाइट करता है, तो बाइट करने के साथ साथ उसकी बॉडी में स्पोरोजोइट्स भी इंजेक्ट कर देता है। The parasite initially multiply within the liver. Liver cell में ये क्या करता है, मल्टीप्लाई होता रहता है, रैपिडली डिवीजन होता रहता है। तो एक टाइम पे ऐसा आता है जबकि ये अ, मतलब लीवर, जब लीवर की सेल फट जाती है और ये प-, कहाँ पे पहुँच जाते हैं, रेड ब्लड सेल में पहुँच जाते हैं। तो वही प्रोसेस रेड ब्लड सेल में भी चलता रहता है और एक टाइम ऐसा आता है जब रेड ब्लड सेल भी रप्चर हो जाती हैं। तो जब ये रप्चर हो जाती हैं तो यहाँ पे एक toxic substance, the rupture of RBC is associated with release the toxic substance, जिसका क्या नाम है, haemozoin, which is responsible for the chill and high fever recurring every 3 to 4 days. Okay, हर तीसरे चौथे दिन में ये मतलब साइकिल चलता रहता है और हर तीसरे ची-, चौथे दिन में फीवर चढ़ता उतरता रहता है। Okay, when a female Anopheles mosquito bite a infected person, और वही फीमेल एनाफिलीज अगर किसी इन्फेक्टेड पर्सन को काट लेती है तो क्या होता है कि जो मतलब, अ, पैरासाइट होते हैं, पैरासाइट किस कंडीशन में पहुँच जाते हैं, तब गैमेटोसाइट, गैमेट का फॉर्मेशन हो चुका होता है एक ह्यूमन की बॉडी में, है ना, अभी आप पीछे देख के आ रहे हो, गैमेट का फॉर्मेशन हो चुका होता है। तो ये क्या करते हैं, ये parasite enter in the mosquito body, तो ये पैरासाइट मतलब मॉस्किटो सक कर लेता है ब्लड के साथ साथ, इस पैरासाइट, इस पैरासाइट की सेक्सुअल स्टेज को सक कर ले जाता है। तो वहाँ पे male gamete and female gamete होते हैं जो कि उस मॉस्किटो की, मॉस्किटो की इंटेस्टाइन में जाके सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करते हैं और नंबर में खुद को, तादाद में खुद को बढ़ाते हैं। The parasites multi, multiply within them to form sporozoites that are stored in their salivary glands. Okay, तो इंटेस्टाइन में जाके इनका रिप्रोडक्शन होता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है और वहीं पे, और वहीं पे ये मैच्योर होते हैं, ग्रोथ होती है। अब भाई जब ग्रोथ हुई, मैच्योर हुए, तो ये कौन सी कंडीशन में आके पहुँच जाते हैं, फिर डिजीज कॉज करने लायक की कौन सी कंडीशन होती है भाई इनकी, स्पोरोजोइट्स। तो ये मॉस्किटो में स्पोरोजोइट्स के फॉर्म में आ जाते हैं। फिर जब कोई मॉस्किटो ह्यूमन को बाइट करता है, ये उसकी बॉडी में इंजेक्ट कर देता है। Mosquito bite a human, the sporozoite are Introduced into his her body, okay, thereby initiating the events mentioned above, okay. It is interesting to note. तो यहाँ पे आपको मैं एक बात बताऊं कि ये जो मलेरियल पैरासाइट है, मलेरियल पैरासाइट कौन, प्लाज्मोडियम, प्लाज्मोडियम जो कि स्पोरोजोइट्स है, जो कि इसकी इन्फेक्शियस स्टेट है, उसके लिए उसके पास कितने होस्ट होते हैं, टू होस्ट। टू होस्ट कौन कौन सा, एक तो ह्यूमन की बॉडी में, ह्यूमन की बॉडी में एज वी नो ये क्या करता है, एसेक्सुअल रिप्रोड्यूस रिप्रोडक्शन करता है, जो कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करके खुद को नंबर में बढ़ा लेता है, नंबर में इंक्रीज कर लेता है, ओके। फिर उसके बाद यहाँ पे क्या होता है, इसकी सेक्सुअल स्टेट भी आती है, लेकिन रिप्रोडक्शन कहाँ पे करता है, मॉस्किटो में जाके करता है। तो यार यहाँ पे दूसरा इसका होस्ट कौन सा है, मॉस्किटो है। और मॉस्किटो जो है, mosquito mosquito as a vector भी काम करता है, जो कि डिजीज कॉज करने में हेल्प करता है। So we can say that vector के फॉर्म में कौन काम कर रहा है, मॉस्किटो काम कर रहा है, ओके। और यहाँ पे the female Anopheles is the vector, तो याद रखिएगा, ओके। इसका वेक्टर कौन है, vector is a female Anopheles, okay. आगे चलते हैं, यहाँ पे हम कुछ प्रोटोजोअन डिजीज देखते हैं, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हो, एंड अमीबा हिस्टोलिटिका, मैंने आपको पहले भी बताया था। यहाँ पे क्या होगी, डायसेंट्री होगी। तो मैंने आपको क्या बताया कि एक डायसेंट्री है जो कि किससे कॉज होती है, बैक्टीरिया से कॉज होती है, एंड दूसरी डायसेंट्री जो कि किससे कॉज होती है, प्रोटोजोआ से कॉज होती है। किससे कॉज होती है, प्रोटोजोअन पैरासाइट, ओके। किससे कॉज होती है, protozoan parasite. Protozoan parasite in the large intestine of human which cause amoebiasis. तो यार यहाँ पे आप देख रहे हो फिर से आपका डाइजेस्टिव सिस्टम आ रहा है, तो फिर यहाँ पे कहीं ना कहीं कॉन्स्टिपेशन, एब्डोमिनल पेन, इसकी तरफ कहीं ना कहीं इशारा किया जा रहा है, ओके। तो यहाँ पे क्या होगा, large intestine human which cause amoebiasis. तो यहाँ पे क्या होगा, अमीबिक डायसेंट्री होगी। इसके साइन एंड सिम्टम्स क्या क्या होंगे, this disease include constipation, okay, abdominal pain, okay, cramps, stools within the excess mucus. तो क्या होगा, जो एक्सक्रीटरी मटेरियल होगा उसमें क्या होगा, म्यूकस होगा, ब्लड क्लॉट्स देखने के लिए मिलेंगे। तो इसके कैरियर कौन होते हैं, house flies as act as mechanical carrier, okay. House flies कैसे काम करते हैं, act as a mechanical carrier and serve to transmit the parasite from faeces of infect person to food and food products. तो यार इसीलिए बोला जाता है कि भाई शौचालय बनवाइए, शौचालय का यूज़ कीजिए, बाहर शौच ना करिए। तो यहाँ पे देखिए कहीं ना कहीं ये बीमारी एक इन्फेक्टेड पर्सन के फैसेस से, जिसमें क्या होंगे, इसके पैरासाइट होंगे, ओके। तो क्या होगा, जो मक्खियाँ होंगी मैकेनिकल कैरियर का काम कर रही हैं, एक इन्फेक्टेड पर्सन का फेस है, फेसेस है जो कि फिर उसके बाद इस पे मक्खियाँ आई, मक्खियाँ उड़ के आई, मक्खियाँ अपने साथ पैथोजन को ले गई, फिर आपके खाने पीने वाले सामान में बैठी, तो भाई ऐसे तो बीमारी पहुँच रही है ना। तो इसीलिए कहा जाता है कि जो मतलब कि वेस्टेज हैं उनको प्रॉपर तरीके से डिस्पोज कर देना है, जिससे मच्छर मक्खियाँ उन तक पहुँच ही ना पाएँ, और मच्छर मक्खियों को भी दूर रखना है, वेक्टर्स को दूर रखना है। ओके, देयर बाय कंटामिनेटेड देम, तो ये मच्छर मक्खियाँ पैथोजन को उस तक पहुंचा के फूड को, वाटर को कंटामिनेटेड कर देती हैं, और हमारे खाने पीने का जो सामान है जैसा कि आप देख रहे हो are the main source of infection. तो भाई तो थोड़ी सी साफ सफाई बरतनी है। Okay, Ascaris, Ascaris the common round worm. Okay, तो यहाँ पे हम कुछ हेलमिन्थस disease देख लेते हैं, लाइक that filaria, एस्केरियासिस। तो यहाँ पे हमें दो चीज़ देखने के लिए मिल रही हैं, एक वाउचेरिया एंड वाउचेरिया को हम क्या बोल रहे हैं, फाइलेरियल वॉर्म बोल रहे हैं। अगर हम इसे फाइलेरियल वॉर्म बोल रहे हैं तो ऑब्वियसली इससे फाइलेरिया ही होगा। Are some of the helminthes which are known as pathogen to man. तो यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं, Ascaris, Ascaris as a intestinal parasite cause ascariasis. यहाँ पे क्या कॉज कर रहा है, एस्केरियासिस जिसे हम बोल रहे हैं। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा, यहाँ पे वाउचेरिया जिसे हम क्या बोल रहे हैं, फाइलेरियल वॉर्म बोल रहे हैं, तो यार ऑब्वियसली ये फाइलेरिया ही कॉज करेगा। ओके, और फिर उसके बाद यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं, एस्केरियासिस जो कि इंटेस्टाइनल पैरासाइट है। अगर इंटेस्टाइनल पैरासाइट है तो फिर कहीं ना कहीं डाइजेस्टिव सिस्टम की बैंड बजने वाली है। ओके, तो इस, इससे क्या कॉज होगा, एस्केरियासिस। तो यहाँ पे हम क्या देखते हैं, इसके सिम्टम्स देखते हैं, including internal bleeding, muscular pain, fever, anaemia and blockage of the intestinal passage. Okay, intestinal passage में ब्लॉकेज आ जाता है। अब कुछ बातें और देखते हैं। The egg of the parasite are excreted along with the faeces of infected person which contaminated soil. तो यहाँ पे देखिए, पीछे आपने क्या देखा था, यहाँ पे एंटामीबा हिस्टोलिटिका वाले केस में यहाँ पे आपने देखा था कि हमारे पीने वाला पानी एंड खाने वाला प्रोडक्ट कंटामिनेटेड हो जाता था थ्रू द फ्लाइज, जो कि एक इन्फेक्टेड पर्सन के फेसेस पे बैठ के फिर वापस से खाने पीने के सामान पे जाती थी, जो कि उसे कंटामिनेटेड कर देती थी। लेकिन यार यहाँ पे आप क्या देख रहे हो, यहाँ पे आप जरा देखो कि यहाँ पे क्या होता है कि इन्फेक्टेड पर्सन के फेसेस से, इन्फेक्टेड पर्सन के फेसेस से यहाँ पे क्या होता है, infected person which contaminated soil, soil भी इन्फेक्टेड हो जा रही है, वाटर, प्लांट्स। तो ये कहीं ना कहीं लंबे समय तक चलता है। It is a healthy person acquires this infection through the contaminated water, vegetable, fruit.
तो ऐसी मिट्टी में जिस मिट्टी जो मतलब सॉइल भी तो भाई कंटामिनेटेड हो जा रही है, सॉइल भी कंटामिनेटेड हो जा रही है, तो ऐसी मिट्टी में जो वेजिटेबल और जो कुछ भी होगा, जो वेजिटेबल होगा, फ्रूट होगा, उस जगह का पानी भी पीने लायक नहीं रह जाएगा। ओके, तो यहाँ पे ढेर सारी चीज़ें हैं जो कि कंटामिनेटेड हो रही हैं। सो यार इसीलिए सरकार इस बात पे इतना ज़्यादा फोर्स करती है कि शौचालय बनवाएं, ओके, कि जिससे ढेर सारी बीमारियां कम हों। ओके, बातें समझ रहे हो आप। तो यहाँ पे देख रहे हो कितनी सारी disease इसलिए हो रही हैं इन्फेक्टेड पर्सन के फैसेस से। जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो मतलब वेक्टर्स हैं उन्हें भी दूर रखना है, वेक्टर्स को नहीं पनपने देना है, घर में मच्छर मक्खियाँ नहीं आने देनी है, तो कुछ बीमारियां ऐसे ही दूर हो जाएंगी। और यहाँ पे मैंने क्या बताया कि वाउचेरिया, और यहाँ पे आप क्या देख रहे हो, वाउचेरिया के दो रिश्तेदार और हैं, वाउचेरिया ब्रोंकफ्टाई, वाउचेरिया मेलाई, तो ये भी फाइलेरिया ही कॉज करते हैं। These are filarial worm. तो ये जो है, ये मैं आपको बताऊं कि ये स्लोली डेवलप करते हैं। ये लगभग मतलब ऐसा नहीं है कि ये पैथोजन आपकी बॉडी में आया, आपकी बॉडी में नहीं, मतलब किसी की बॉडी में भी आया, जिसकी बॉडी में आया बस पंद्रह दिन बाद सिम्टम्स दिखने लग जाएंगे, ऐसा नहीं है, ये आपकी बॉडी में लंबे समय तक रह सकता है। Okay, the filarial worm causes slowly developing chronic inflammation of the organ in which they are live in the many years, usually the lymphatic vessels और लोअर लिम्स। तो ये जो है आपको मैं डायग्राम में दिखाती हूँ, यहाँ पे आप डायग्राम में देख सकते हो इसके लोअर लिम्स और इसका यहाँ तक पूरा कुछ जेनाइटल ऑर्गन भी अफेक्ट हो जाता है, जेनाइटल ऑर्गन अफेक्ट हो जाता है, कहीं ना कहीं स्टेराइल भी बना सकती है disease. Is called elephantiasis and filariasis, जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हो। Okay, the genital organ are also often affected. तो यहाँ पे जैसा कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पे आप इसका पैर देख सकते हो, सूज जाता है एकदम। तो यहाँ पे आप इसका पैर देख रहे हो, एकदम मतलब हाथी के पैर के जैसा हो गया है, मोटा सा हो रखा है। दैट्स वाई इसे क्या बोला जाता है, elephantiasis. Resulting in gross deformities, the pathogen are transmitted to healthy person through the bite by the female mosquito vector. तो ध्यान रखिएगा यहाँ पे भी वही केस है, अगर इस बंदे को, अगर इस बंदे को कोई मॉस्किटो काट के फिर किसी हेल्दी पर्सन तक जाता है तो ऑब्वियसली उसे भी इन्फेक्ट कर देगा। ओके, ध्यान रखिएगा। तो यार इसीलिए बार बार बोल रही हूँ कि वेक्टर्स को दूर रखिए, वेक्टर्स को दूर रखिए। ओके, यहाँ पे हम कुछ फंगल इन्फेक्शंस देख ले, देख लेते हैं, like that ring worm, ring worm देख लेते हैं। Okay, many fungi, many fungi belonging the genera Microsporum, Trichophyton, Epidermophyton are responsible for the ring worm. तो यहाँ पे रिंग वॉर्म जो होता है, आपने देखा है कि आपकी बॉडी के जो ऐसे पार्ट हैं जो कि वार्म हो एंड मॉइस्चर हो, ऐसे प्लेसेस पे ये फंगस ग्रो करते हैं। ओके, ऐसे प्लेसेस पे ये फंगस ग्रो करते हैं। आपने आप, आपकी बॉडी में देखा है, आपकी बॉडी के जो ऐसे पार्ट हैं जहाँ पे मतलब ज़्यादा पसीने आते हैं, ओके, जहाँ पे ज़्यादा पसीने आते हैं वैसी जगहों पे ये रिंग वॉर्म, रिंग वॉर्म आपको देखने के लिए मिलता है। आप यहाँ पे डायग्राम में देख रहे हो, this is a fungal infection, this is a fungal infection. यहाँ पे आप देख रहे हो, यहाँ पे क्या होता है, ये लिप्स के नीचे वाला पार्ट, यहाँ पे ये मॉइस्ट प्लेस है, मॉइस्ट प्लेस है जहाँ पे स्वेट ज़्यादा होते हैं, ओके, और वार्म प्लेसेस भी हैं, which is one of the most common infectious disease in man. Appearance of dry, scaly lesion of various part of the body such as skin, nails and scalp are the main symptoms of the disease. These are lesion of accompanied of intense itching. तो देखो जो रिंग वॉर्म की दवा होती है, इच गार्ड ही होती है। यहाँ पे क्या होता है, इसकी जो कॉमन मतलब सिम्टम्स होती है, जो ऐसे पार्ट होते हैं वहाँ पे खुजली होती है। Heat and moisture help this. तो जैसा कि मैंने आपको बताया, हीट एंड मॉइस्चर ये हेल्प करते हैं, ओके, इस फंगस को ग्रो करने में। Which make up the there for skin fold. जैसा कि आपने देखा है आपके हैंड पे स्किन फोल्ड होता है, आपके लेग में स्किन फोल्ड होता है, इन द ग्रोइंस रीजन, और आपने देखा है उंगलियों के बीच में रिंग वॉर्म ज़्यादा होता है। Ring worm are generally required from soil और बाय यूजिंग टॉल्स, क्लॉथ्स। तो यार इसीलिए अपना सामान मतलब यूज़ करना चाहिए, like that comb, towels. Towels तो बिल्कुल किसी से शेयर ही नहीं करना चाहिए, ओके, क्योंकि ऐसी ऐसी disease हो जाती हैं फिर बाद में प्रॉब्लम होती है, ओके। सो यार आप होप है आपको इतनी सारी बातें समझ में आई होंगी। तो अगर आपको हेल्दी रख-, रहना है, अगर आपको हेल्दी रहना है तो maintenance of personal hygiene and public hygiene is very important for prevention of control of many infectious disease. तो देखो यार आप अपना साफ सफाई तो रखिए ही, आ, मतलब खुद की साफ सफाई रखने के साथ साथ ही आपको पब्लिक हाइजीन भी ज़रूरी है, ओके। आपने देखा ना कि कैसे मच्छर मक्खियाँ आके मतलब वाटर को, फूड को, सॉइल को, सबको कंटामिनेटेड कर देती हैं, तो इसीलिए पब्लिक हाइजीन भी ज़रूरी है। अब ऐसा नहीं है कि आप अपने घर पे साफ़ सफाई कर लिए, खुद डेली नहा धो रहे हो तो बस उतना पर्याप्त है। पब्लिक हाइजीन भी ज़रूरी है। लाइक that आपको घर के आसपास वेक्टर्स नहीं आने देने हैं, मच्छर मक्खियाँ नहीं पनपने देना है, ओके। अगर आप साफ सफाई रखते हो तो ऑब्वियसली मच्छर मक्खियाँ आएंगी ही नहीं। Measures of personal hygiene include keeping the body clean. Personal hygiene में आप भाई रोज़ नहाओ धो, okay. Consumption of clean drinking water, food, vegetables, fruits, तो इन सबको स-, साफ सफाई से जो आपके खाने पीने का सामान है उससे साफ सुथरा रखिए। अगर पब्लिक हाइजीन की बात की जाए तो जिन, जिसमें आपको क्या करना है, जो वेस्ट एंड एक्सक्रीटरी मटेरियल है उनको आपको प्रॉपर तरीके से डिस्पोज करना है।
प्रॉपर तरीके से पीरियोडिक साफ सफाई करनी है। ओके, वाटर रिजर्वायर, पूल्स और जो आपके घर के टैंक्स हैं, observing standard practice of hygienic in public catering. These measures are particularly essential where the infectious agent are transmitted through the food and water such as typhoid. Typhoid के केस में आपने क्या देखा, साल्मोनेला टाइफी एक बैक्टीरिया, बैक्टीरिया जो कि किससे आता था, कंटामिनेटेड फूड एंड वाटर से आके आपकी, आपकी इंटेस्टाइन में पहुंच जा रहा था। ओके, तो ऐसा नहीं करना है, कंटामिनेटेड फूड वाटर इन सबसे दूर रहना है। अमीबियासिस वहाँ पे भी आपने यही देखा, एस्केरिस, तो इन सबसे दूर रहना है। एयरबॉर्न disease में आपको क्या करना है, मतलब इन्फेक्टेड इंसानों से भी आपको दूर रहना है। ओके, एयरबॉर्न disease के लिए ये सब तो चलिए ठीक है, जैसे कि वाटर के थ्रू disease हो रही थी, इन सब के लिए आपने पर्सनल हाइजीन कर ली, पब्लिक हाइजीनिक कर ली, तो इन सब के लिए चलिए ये सब तो ठीक है, लेकिन जो एयरबॉर्न disease है उनके लिए आपको लोगों से थोड़ा दूर रहना होगा। जैसे कि अभी आप ये कोविड नाइन्टीन वाला केस देखे थे, पूरा सा पूरा का पूरा लॉकडाउन ही लग गया था, सब अपने घर में छुप के बैठे थे। ओके, क्यों? इसलिए कि एक बंदा दूसरे बंदे में आसानी से disease ट्रांसमिट कर सकता था। In case of air disease such as pneumonia, common cold, in addition to above measures, close contact with the infected person or their belongings should be avoided. मतलब कि उसने जो सामान वगैरह छुए भाई उन्हें भी थोड़ा सा अवॉइड करना है। ओके, और बहुत ज़्यादा क्लोज भी नहीं रहना जब तक वो इन्फेक्टेड है। For disease such as malaria and filariasis that the transmitted through the insect vector, the most important measure of control the eliminate and vector are their breeding places. तो अगर आपको वेक्टर को दूर रखना है, ओके, वेक्टर को दूर रखना है तो वेक्टर को पनपने ही ना दो, सिंपल है। वेक्टर को अगर मतलब दूर रखना है, मच्छर मक्खियों को दूर रखना है, तो ऐसे प्लेस ही ना बनाओ कि जहाँ पे मच्छर मक्खियाँ पनप सकें। जैसे कि घर के आसपास पानी ना भरने दो, साफ सफाई रखो, तो वहाँ पे मच्छर मक्खियाँ पनपेंगे ही नहीं, तो वेक्टर होंगे नहीं, तो ये आपके फूड एंड वाटर को कंटामिनेटेड करेंगे नहीं। और एयरबॉर्न disease के लिए तो आप भाई आपको खुद से मतलब सतर्कता बरतनी होगी। Okay, this can be achieved by avoiding stagnation of water in the around of residential area, regular cleaning, household cooler. तो देखो यार, जैसा कि मैंने आपको बताया कि आपके घर के आसपास का जो एरिया है उस एरिया की साफ सफाई रखनी है। ओके, वहाँ पे पा-, पानी नहीं भरने देना है। Regular cleaning of household cooler, आपको कूलर का पानी मतलब बदलते रहना है, उसमें भी साफ सफाई रखनी है, कूलर, कूलर का पानी चेंज करते रहना है। Use of mosquito net, okay, introducing fishes like gambusia fish.
गम्बोसिया इन पॉन्ड। तो गम्बोसिया, ये जो गम्बोसिया फिश है ना, गम्बोसिया फिश, ये लार्वे, ये मॉस्किटो के लार्वे को फीड करती है। मॉस्किटो के लार्वे को अगर ये निगल जा रही है, मॉस्किटो के लार्वा ही नहीं बच रहा है तो मॉस्किटो कहाँ से आएगा? और अगर मॉस्किटो नहीं आ रहा है, ओके, ये जो गैम्बोसिया फिश है feed on mosquito larva, okay, mosquito को लार्वा को फीड करती है। तो भाई जब लार्वा ही नहीं आ रहा तो मॉस्किटो कहाँ से आएगा? एंड मॉस्किटो कहाँ से आएगा? अब अगर मॉस्किटो नहीं आ रहा है तो वेक्टर नहीं है तो कंटामिनेट, ये वाटर एंड फूड को हमारे कंटामिनेटेड करेंगे कैसे, दूषित करेंगे कैसे? Okay, spraying insecticides in ditches, drainage area, swamps etc. In addition, door and windows should be provided with wire meshes. आपको अपने खिड़की दरवाजों में मच्छर वाली जाली लगवानी चाहिए जिससे कि मॉस्किटो की एंट्री प्रिवेंट हो सके। और मॉस्किटो की एंट्री प्रिवेंट हो, हो रही है तो कहीं ना कहीं अगर आपके घर में नहीं घुस पा रहे हैं मॉस्किटो तो आपके फूड तक भी नहीं पहुंच पा रहे हैं। अगर आपके फूड तक नहीं पहुंच पा रहे हैं तो कहीं ना कहीं आपका फूड कंटामिनेटेड नहीं हो रहा है और आप हेल्दी रहोगे। ओके, तो इसलिए ये सारी सतर्क मतलब सतर्कता रखनी होगी। Okay, such the precautions have become all the more important specially in the light of recent widespread incidence of the vector borne like that Aedes mosquito disease like dengue and chikungunya in many parts of India. तो यार तो यार ये जो वेक्टर बॉर्न disease हैं इन्हें तो हम प्रिवेंट कर सकते हैं कुछ उपाय करके, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं आपको अपने घर में मच्छरों वाली जाली लगवानी चाहिए। ओके, तो ये सारी चीज़ें आपको थोड़ा ध्यान देना होगा। Okay, the advancement made in biology science have armed us to effectively deal with many infectious disease. तो यार मैं आपको बताऊं कि हमारी बायोलॉजी आज इतनी तरक्की कर गई है, बायोलॉजी इतनी तरक्की कर गई है, बायोलॉजिकल साइंस इतना तरक्की कर गया है कि इससे ढेर सारी ऐसी बीमारियां हैं जो कि जड़ से ख़त्म हो गई हैं अपने देश से, like that small pox, chikungunya, ढेर सारी ऐसी मतलब डेडली disease हैं जो कि वैक्सीनेशन के दम पे वैक्सीनेशन के दम पे पूरी तरीके से ख़त्म हो गई हैं। Okay, a large number of other infectious disease like polio, diphtheria, pneumonia and tetanus have been control, पूरी तरीके से कंट्रोल किया जा चुका है। ओके, पूरी तरीके से कंट्रोल किया जा चुका है। तो कहीं ना कहीं बहुत बड़ा फ़ायदा हुआ है हमारी कंट्री को। क्यों? क्योंकि बायोलॉजिकल साइंस आज तरक्की कर लिया है। ओके, बायोलॉजिकल साइंस ने तरक्की कर ली है। Discovery of antibiotics and various other drugs has also enabled us to effectively treat infectious disease. ढेर सारे ऐसे एंटीबायोटिक्स हैं, ढेर सारे ऐसे ड्रग्स हैं जो कि इन्फेक्शियस disease को लगभग हद तक कंट्रोल कर चुके हैं। And now we are talk to about immunity. अब हम क्या पढ़ते हैं इम्यूनिटी के बारे में। तो यार जैसा कि मैंने आपको बताया कि आपकी सोसाइटी में आपको डेली मतलब ऐसे ऐसे आतंकवादियों से, टेररिस्ट से आपकी रोज़ मुलाकात होती है और कहीं ना कहीं वो टेररिस्ट आपको हार्म पहुंचाने की कोशिश भी करते हैं। कहीं ना कहीं क्या मतलब मोस्ट ऑफ केसेस में यही होता है कि वो जो टेररिस्ट आपको मिलते हैं डेली, ये आपको हार्म पहुंचाने की कोशिश करेंगे। और ये टेररिस्ट किन फॉर्म में होते हैं? पैथोजन के फॉर्म में होते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि बैक्टीरिया, वायरस, फंगस, तो ये सब आपको कहीं ना कहीं हार्म पहुंचाने की कोशिश करते हैं। लेकिन लेकिन आपकी बॉडी में एक सिस्टम है, आपकी बॉडी में एक सिस्टम है जिसका क्या नाम है? इम्यून सिस्टम, जिसे हम बड़े प्यार से क्या बोलते हैं? इम्यूनिटी। ये जो इम्यूनिटी है आपकी बॉडी की, ये जो इम्यूनिटी है ना, ये बहुत ही ज़्यादा जाबाज है, बहुत ही ज़्यादा बहादुर है, जो कि इन सारे टेररिस्ट को, इन सारे गुंडों को आपकी बॉडी को टच भी नहीं करने देती है, डिजीज़ कॉज नहीं करने देती है। ये जो बैक्टीरिया है, वायरस है, फंजाई है और प्रोटोजोन्स हैं, ये आपकी बॉडी को टच भी नहीं करने देती है कभी-कभी। तो इम्यूनिटी से मतलब कि ये जो पैथोजन है ये बहुत बुरी तरह पिटते हैं। ओके, तो अब हम क्या पढ़ते हैं? इम्यूनिटी के बारे में पढ़ते हैं, इम्यूनिटी के बारे में पढ़ते हैं। Okay, every day we are expose to large number of infectious agent. हाँ जी, जैसा कि मैंने आपको बताया, however only a few of these expose result in disease. तो जब कभी मैंने आपको बताया ना, जब कभी हमारी इम्यूनिटी, जब कभी हमारी वैसे तो पहली बात तो मैं आपको बताऊं कि हमारी इम्यूनिटी फेल नहीं होती है, इन सब गुंडों को, इन सारे टेररिस्ट को गिरा के मारती है एकदम से। लेकिन क्या होता है, कभी-कभी सिर्फ कुछ ही केसेस में हमें डिजीज़ देखने के लिए मिलती है। ये जो पैथोजन होते हैं, ये जो पैथोजन होते हैं हावी हो पाते हैं। This is due to the fact that the body is able to defend itself from most of these foreign agents. ये जो पैथोजन है, हम इन्हें फॉरेन एजेंट बोल रहे हैं, तो हमारी बॉडी, हम एबल हैं, हम, हमारी जो बॉडी है वो एबल है इनसे लड़ाई करने के लिए। क्यों इनके अगेंस्ट क्यों खड़ी हो सकती है? क्योंकि वी हैव इम्यूनिटी, हमारे पास एक सिस्टम है, इम्यून सिस्टम, जिसके बल पे हम इन सबको मतलब मार पीट सकते हैं, इनको धूल चटा सकते हैं। Okay, this overall ability the host to fight the disease causing organism confirmed by the immune system is called immunity. मैंने आपको बताया ना कि हमारी जो बॉडी की इम्यूनिटी मीन्स आप समझते क्यों? Immunity, it is the ability of the immune system of the body to fight against disease causing organism, जो कि हमारी बॉडी का ऐसा सिस्टम, हमारी बॉडी का ऐसा सिस्टम जो कि डिजीज कॉजिंग ऑर्गेनिज्म के खिलाफ एकदम से अच्छे से लड़ सके, उसे हम क्या बोलते हैं? इम्यूनिटी बोलते हैं। वापस से बोल दूं, ओके, ध्यान से सुनिएगा। It is the ability of the immune system of the body to fight against the disease causing organism, उसे हम क्या बोलते हैं? इम्यूनिटी बोलते हैं। और मैं आपको बताऊं कि इम्यूनिटी कितने टाइप की होती है। एक तो होती है इनेट इम्यूनिटी और दूसरी एक्वायर्ड इम्यूनिटी। तो यार जो ये इनेट इम्यूनिटी होती है जो कि बचपन से हमारे साथ है, हमें मतलब विरासत में मिली है, बाय बर्थ हमारे साथ ही है, विरासत में मिली है हमको। ओके, और जो ये एक्वायर्ड इम्यूनिटी है, एक्वायर्ड इम्यूनिटी इसे हम बनाते हैं। ओके, एक्वायर्ड इम्यूनिटी जो हम अपनी लाइफ टाइम के दौरान कमाते हैं, जो हम कमाते हैं। ओके, एक्वायर्ड इम्यूनिटी। और इनेट इम्यूनिटी जैसा कि मैंने बताया आपको, ये हमें विरासत में मिली है, ये हमें हमारे बर्थ के साथ ही है। ओके, ये जो इनेट इम्यूनिटी होती है, चाहे जैसे टाइप का पैथोजन आए, चाहे बैक्टीरिया हो, चाहे वायरस हो, चाहे फंगस हो, चाहे हेलमिन्थस हो, कैसा भी पैथोजन हो, कैसा भी पैथोजन हो, सबके लिए जूडो कराटे ही करना है उसको। ओके, सबके लिए जूडो कराटे ही, तो मतलब सबके लिए एक जैसा काम करती है। तो देखते हैं क्या कुछ है। ओके, हम क्या पढ़ते हैं, innate immunity. Innate immunity is non specific type of defence. तो मैंने आपको बताया ना कि इसमें कोई स्पेसिफिक टाइप से किसी भी, किसी भी पैथोजन के लिए कोई स्पेसिफिक नहीं, non specific type of defence मतलब के सबके लिए, सबके लिए एक ही तरीके से पीट पाट के एकदम बराबर। ओके, सबके लिए एक ही तरीके से लड़ाई करती है। Okay, that is present at the time of birth, ये हमारे साथ बाय बर्थ है, हमें विरासत में मिली है। This is accomplished by the providing different type of barrier to the entry of the foreign agent into our body. ये जो foreign agent होते हैं, ये जो पैथोजन होते हैं, ये जो पैथोजन होते हैं, इन्हें एक ही तरीके से, मतलब कि एक ही टाइप से, एक ही बैरियर है, एक ही बैरियर है जो कि हमारी बॉडी में इंटर करने से ये रोकेगी। इनेट इम्यूनिटी, इनेट इम्यूनिटी मतलब किसी के लिए भी हो, किसी के लिए भी हो, वो सबको एक ही तरीके से रोकेगी, किसी के लिए अलग से काम नहीं। ओके, बातें समझ में आ रही है आपको? आपने बाहुबली मूवी देखी है ना, तो उसमें वो क्या नाम है उसका, भल्लाल देव, वो हाथ में ऐसे चेन टाइप का ऐसा कुछ लिया होता है ना, ऐसे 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 उसमें कुछ रहता है मारने के लिए। तो वो, वो क्या करता है भल्लाल देव, मतलब कैसा भी दुश्मन आ जाए, कैसा भी दुश्मन आ जाए, सबको इसी से मारता था, है ना। आपने नोटिस किया होगा, सबको इसी से मारता था। अगर नहीं भी मारता है तो भाई मान लो, मान लो के वैसे तो मारता ही था। ओके, तो मतलब कैसा भी दुश्मन आए, कैसा भी दुश्मन आए, सबको इसी से मारता था। तो वैसे ही है हमारी इनेट इम्यूनिटी। ओके, तो इनेट इम्यूनिटी भी कैसा भी दुश्मन हो उसको एक ही तरीके से मारती है, एक ही तरीके से बैरियर करती है। ओके, इनेट इम्यूनिटी में सबसे पहले हम पढ़ते हैं फिजिकल बैरियर। वैसे तो ये चार टाइप की होती है। ओके, चार टाइप की होती है, कौन कौन सी? Physical barrier, physiological barrier, cellular barrier and cytokinase barrier. First of all हम क्या पढ़ते हैं, फिजिकल बैरियर। तो हमारी क्या होती है, स्किन। ओके, स्किन होती है ना, हम कितना भी मिट्टी में खेलें, कितना भी मिट्टी में रहें, उस मिट्टी में पैथोजन होते हैं, मिट्टी में पैथोजन होते हैं? हाँ जी बिल्कुल होते हैं पैथोजन। ओके, तो मिट्टी से पैथोजन डायरेक्ट, अगर हम हमारे हाथ में मिट्टी लगी है, अगर हमारे हाथ में मिट्टी लगी है तो हमारे स्किन से, हमारे स्किन से डायरेक्ट तो अंदर नहीं आ जा सकते ना पैथोजन, कि आ सकते हैं? नहीं आ सकते हैं ना। मतलब जब तक हम अपने हाथ, नाक, मुंह में, अभी आप मतलब कोविड नाइन्टीन वाले केस में ही तो देख रहे थे, है ना, या फिर हमारी स्किन पे ऐसे कट ना हो, ओके, तब तक ये पैथोजन हमारी स्किन के अंदर इंटर कर सकते हैं, नहीं इंटर कर सकते हैं। अगर हमारी स्किन ऐसे है, यहाँ पे पैथोजन है तो ये पैथोजन इंटर नहीं कर सकता। तो मैंने आपको बताया ना कि भाई <clears throat> ये सबके लिए एक जैसे काम करती है। कोई भी पैथोजन आ जाए यहाँ पे, चाहे प्रोटोजोन आ जाए, चाहे बैक्टीरिया आ जाए, चाहे फंगस आ जाए, सबके लिए ये ऐसे ही काम करती है। ये किसी को अंदर नहीं जाने देगी, सबके लिए बैरियर लगा हुआ है। Okay, skin in our body is the main barrier which prevent entry of the micro organism. Okay, micro organism को प्रिवेंट करता है। ओके, सबको प्रिवेंट करता है। ओके, तो यहाँ पे आपने क्या देखा, स्किन, स्किन भी प्रिवेंट करती है। अब क्या होता है, आपके पास क्या होती है, mucus membrane, mucus membrane. Okay, आपके रिस्पायरेटरी सिस्टम में अब आप मतलब सांस लिए तो आपकी जो म्यूकस होती है ना, म्यूकस, तो उसमें भी, उसमें भी कुछ पैथोजन फंस जाते हैं और फिर उसके बाद आपके म्यूकस के साथ वो बाहर कर दिए जाते हैं। ओके, ध्यान रखिए, mucus coating of the epithelium lining of the respiratory, gastrointestinal and urogenital tract also help in trapping microbes entering our body. Suppose आपकी रिस्पायरेटरी सिस्टम के थ्रू या फिर यूरोजेनाइटल, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल, इन सब के थ्रू अगर आपकी बॉडी के अंदर कोई पैथोजन जा रहा हो तो वो उसे गेट पे ही रोक लेगा। गेट पे ही रोक लेगा कौन? म्यूकस। ओके, ध्यान रखिएगा, म्यूकस मेम्ब्रेन उसे गेट पे ही रोक लेगा और म्यूकस में उसे ट्रैप करके, म्यूकस में उसे ट्रैप करके बॉडी से बाहर। ओके, तो ये तो एक ही तरीके से सब जितने भी पैथोजन आएंगे सबके लिए एक ही तरीके से काम कर रहा है, ध्यान दीजिएगा। इसे हम क्या बोलेंगे, इसलिए इनेट इम्यूनिटी। ओके, अब हम यहाँ पे क्या देखते हैं, physical barrier. Physical barrier, physical barrier में कुछ ना कुछ केमिकल होगा, कोई ना कोई केमिकल ही होगा यहाँ पे, like that hydrochloric acid, H C L आपके टीयर्स में होता है, lysozyme, okay, acid, acid in the stomach. तो अगर आपके इंटेस्टाइन में, आपके इंटेस्टाइन में, सॉरी, आपके स्टमक में, आपके स्टमक में ऐसा कोई पैथोजन जाता है जो कि एसिडिक एनवायरनमेंट में नहीं रह पा रहा है, तो ऑब्वियसली उसका खात्मा हो जाना है। ओके, ध्यान रखिएगा, आपके स्टमक में ऐसा कोई पैथोजन जा रहा है जो कि लो पीएच में नहीं रह सकता, तो उसका खात्मा निश्चित है। Saliva in the mouth, mouth में भी पीएच ओके, तो माउथ में भी उसका खात्मा हो जाएगा। टीयर्स फ्रॉम द आईज, उसमें भी क्या होता है, लाइसोजाइम होता है। ओके, तो वहाँ पे भी उसका खात्मा हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या देख रहे हो आप, एच सी एल है, सलाइवा है और यहाँ पे टीयर्स में लाइसोजाइम है। ये सब माइक्रो, माइक्रोब्स की ग्रोथ को प्रिवेंट करेंगे। ओके, तो यहाँ पे ये क्या है, फिजियोलॉजिकल बैरियर है, ध्यान रखिएगा। Physiological barrier, physical barrier and physiological barrier में डिफरेंस बना के रखिएगा, उसी में हौच पौच मत कर दीजिएगा। And now we are talking about cellular barrier. Cellular barrier में ऑब्वियसली यहाँ पे हमें कोई ना कोई सेल देखने के लिए मिलेगी। ओके, सेल यार हमारी आरबीसी, डब्ल्यूबीसी सेल ही हैं ये सब। तो आरबीसी तो भाई रेड ब्लड सेल है। यहाँ पे हमें क्या मतलब जो हमारी इम्यूनिटी में काम आएगा वो क्या होगा, WBC, white blood cell. Okay, white blood cell. तो वाइट ब्लड सेल मैं आपको यहाँ पे अच्छा थोड़ा सा और बातें बता दूं अगर आपको नहीं पता है तो। वाइट ब्लड सेल कितने टाइप की होती हैं, टू टाइप की होती हैं, एक तो ए ग्रैनुलोसाइट एंड दूसरी ग्रैनुलोसाइट। यार बातें ध्यान से सुनिएगा, ओके, बातें ध्यान से सुनिएगा। यहाँ पे मतलब ऐसा मत करिएगा मैं एक तरफ बताते जा रही हूँ दूसरी तरफ आप सब साफ करते जा रहे हो, जैसे कि मैं अभी साफ कर रही हूँ। मैं तो यहाँ स्क्रीन से साफ कर रही हूँ, आप ऐसा मत करिएगा कि पूरा दिमाग से साफ कर दीजिए, दिमाग से नहीं साफ करना, ओके, दिमाग से नहीं साफ करना। तो यहाँ पे हम सेलुलर बैरियर में क्या देख रहे थे कि यहाँ पे जो बैरियर होगा कहीं ना कहीं वो कोई ना कोई सेल ही होगी। ओके, हाँ, तो यहाँ पे आप एक बात जरा सा ध्यान दीजिएगा कि फिर यहाँ पे आप क्या देखें, हाइड्रोक्लोरिक एसिड देखें, सलाइवा देखें, लाइसोजाइम देखें, चाहे जैसा पैथोजन आए चाहे जो आए, सबके लिए, सबके लिए एक ही तरीके से काम करेगी, किसी को भी ग्रोथ नहीं करने देगी, किसी को भी बॉडी के अंदर इंटर नहीं करने देगी, फिर वो चाहे जो हो चाहे जितना बड़ा तीस मार हो। ओके, अब यहाँ पे हम क्या देखते हैं, cellular barrier. Cellular, cellular barrier में हम क्या देखते हैं, डब्ल्यूबीसी अपनी वाइट ब्लड सेल जो कि बड़ा काम करती है अपने लिए भाई। तो मैंने आपको बताया कि भाई अगर आपको नहीं पता है तो जरा सा यहाँ पे थोड़ा सा फोकस बना लीजिए। डब्ल्यूबीसी कितने टाइप की होती हैं, टू टाइप की होती हैं, एक तो एग्रेनुलोसाइट एंड दूसरी ग्रेनुलोसाइट। और यार मैं आपको बताऊं कि ग्रेनुलोसाइट जो होती है यहाँ पे क्या होता है, monocyte and second one lymphocyte, monocyte and lymphocyte. तो यहाँ पे जो मोनोसाइट्स होते हैं ना बड़े काम के होते हैं, ये माइक्रोफेजेस का काम करते हैं। किसका काम करते हैं, माइक्रोफेजेस का काम करते हैं। तो यहाँ पे ग्रेनुलोसाइट देख रहे हो आप, ग्रेनुलोसाइट में क्या होता है, इओसिनोफिल, बेसोफिल्स एंड न्यूट्रोफिल्स। यहाँ पे तीन चीजें होती हैं, तीन तरह की होती है, eosinophils, basophils and neutrophils. Neutrophils भी बहुत ज्यादा हेल्प करती है। ओके, तो यहाँ पे आप दो चीजें देख लो, क्या क्या, एक मैक्रोफेजेस, मैक्रोफेजेस ये मोनोसाइट होती है ना, ये मोनोसाइट होती है ना, ये मोनोसाइट का मतलब मोनोसाइट इसका क्या है, मतलब कि एक छोटा फॉर्म है मोनोसाइट। यही मोनोसाइट, यही मोनोसाइट कन्वर्ट हो जाती है माइक्रोफेज में। यही जो ये मोनोसाइट है ना, आप कह सकते हो इसी मोनोसाइट का विकराल रूप है। ये मोनोसाइट जब ज़्यादा क्रुद्ध हो जाती है, ज़्यादा मतलब कि पैथोजन आ जाते हैं, जब इसे ज़्यादा काम करना होता है तो ये मैक्रोफेजेस में कन्वर्ट हो जाती है। ओके, बस इतनी सी बात है। तो यहाँ पे जो मैक्रोफेजेस हैं एंड न्यूट्रोफिल्स हैं, इनका बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होता है। ये दोनों ही, ये दोनों ही नॉन स्पेसिफिक काम करते हैं। सबको एक ही तरह से मारेंगे पीटेंगे, सबको एक ही, सब पे एक ही तरीके से तलवार चलाएंगे, सब पे एक ही तरह से तीर छोड़ेंगे। ओके, तो ये सब नॉन स्पेसिफिक होते हैं। कोई भी फॉरेन पार्टिकल हो, कोई भी फॉरेन पैथोजन हो, सबको क्या करते हैं, इनगल्फ कर जाते हैं, सबको इनगल्फ कर जाते हैं, किसी के साथ कोई रियायत नहीं। ओके, सबको इनगल्फ कर जाते हैं। तो यहाँ पे थोड़ी सी बातें देख लेते हैं। सर्टेन टाइप ऑफ ल्यूकोसाइट, जिसे हम क्या बोलते हैं, डब्ल्यूबीसी। यार अच्छा, इतनी बातें आपको समझ में आई जो बातें यहाँ पे मैंने की, देखो यार बातें समझ में आनी चाहिए। मैक्रोफेजेस क्या है, मैंने आपको बताया ना कि भाई कुछ नहीं है, ये मोनोसाइट का एक विकराल रूप है बस। एंड न्यूट्रोफिल्स, न्यूट्रोफिल्स भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। कैसे हेल्प करता है, क्या करता है, वो बातें भी आप देख रहे हो। WBC in our body like polymorphonuclear leukocyte, जिसे हम क्या बोलते हैं, PMNL, neutrophils. Okay, monocytes are neutral killer, बातें ध्यान से सुनिएगा। Okay, neutral killer in the blood, okay, neutral killer in the blood कौन, मोनोसाइट। ओके, और क्या होता है, एज वेल एज मैक्रोफेजेस, कब, टिश्यूज में, जब ये बात टिश्यूज की आती है। ये मोनोसाइट कब होती है, मोनोसाइट अगर ब्लड में काम करना होता है तो यार बातें ध्यान रखिएगा। ओके, मोनोसाइट के फॉर्म में कब होती है, जब ब्लड में इसे पैथोजन के खिलाफ लड़ाई करनी होती है। और ये मैक्रोफेजेस में कब कन्वर्ट हो जाते हैं, जब देखती है कि हाँ भाई सेल तक बातें पहुंच रही हैं, तो ये क्या कर लेती है, माइक्रोफेज में कन्वर्ट हो जाती है, टिश्यू तक आके पहुंच जाती है। Can phagocytes and destroy microbes, ये क्या करती है, माइक्रोब्स को, माइक्रोब्स को फेगो, फेगोसाइट मीन्स समझ रहे हो, फेगोसाइट मीन्स इनगल्फ कर जाती है, निगल जाती है, गटक जाती है। ओके, किसको, माइक्रोब्स को गटक जाती है, डिस्ट्रॉय कर देती है, एकदम से उसका वजूद मिटा देती है माइक्रोब्स का। तो आप देख रहे हो मतलब कितनी ज़्यादा वफादार हैं, कितनी ज़्यादा ये जो आपकी डब्ल्यूबीसी है, आपका इम्यून सिस्टम, आपका इम्यून सिस्टम आपके लिए कितना वफादार है, आपके लिए कितना कुछ कर रहा है। ओके, किसी मतलब आँच तक नहीं आने दे रहा है आपके ऊपर। तो इस दुनिया में सबसे ज़्यादा आपसे प्यार कौन करता है, आपके इम्यून सिस्टम, आपके डब्ल्यूबीसी। ओके, फिर उसके बाद mummy papa. Okay, cytokine barrier, cytokine barrier में क्या होता है, बड़ी मतलब भावुक बात है। तो यहाँ पे मतलब क्या है, ज़रा सुनिएगा। यहाँ पे क्या होता है कि जो सेल है, जो इन्फेक्टेड सेल है ना, जो इन्फेक्टेड सेल है वो यहाँ पे जो मतलब सेल आई है इसे खाने के लिए, ओके, साइटोटॉक्सिन एक सेल है, साइटोटॉक्सिन सेल है एक, जो कि टी सेल से आती है। टी सेल क्या है यार, बातें आगे करती हूँ। ओके, साइटोटॉक्सिन सेल है जो कि उस सेल को खाने आए, खाने आई है जो कि इन्फेक्टेड है। तो यहाँ पे ये जो सेल है ना, अब इस साइटोटॉक्सिन सेल को पता कैसे चलेगा कि यही सेल इन्फेक्टेड है? यहाँ पे तो ढेर सारी सेल है, यहाँ पे तो ढेर सारी सेल है, इस साइटोटॉक्सिन सेल को कैसे पता चलेगा कि यही सेल इन्फेक्टेड है? तो देखिए यार, ये सारी सेल आपके लिए कितनी ज़्यादा वफादार है। तो यहाँ पे सपोज ये सेल इन्फेक्टेड है, तो इसके अंदर जो ये पैथोजन है ना, इसके अंदर ये जो पैथोजन है, दिस इज अ पैथोजन, तो ये क्या करती है, मैं कलर चेंज कर लेती हूँ थोड़ा सा, यहाँ पे ये कम समझ आ रहा है, है ना। Suppose this is a pathogen, तो ये क्या करती है ये सेल बैक्टीरिया को, मतलब सपोज ये पैथोजन है, दिस इज अ बैक्टीरिया, तो ये इन्फेक्टेड सेल, ये, ये सेल तो भाई इन्फेक्टेड है, ये सेल है, ये इन्फेक्टेड है, तो ये क्या करती है, ये जो बैक्टीरिया का एंटीजन है ना, इस बैक्टीरिया को एंटीजन को अपने ऊपर सजा लेती है, ऐसे ऐसे लगा लेती है, इस बैक्टीरिया को एंटीजन को अपने ऊपर लगा लेती है। अब जब ये इसके एंटीजन को अपने ऊपर लगा ली तो साइटोटॉक्सिन सेल को पता चल गया कि भाई ये रहा पैथोजन। अब इसे लगता है कि यही पैथोजन है। अब इसे, इस साइटोटॉक्सिन सेल को ये थोड़ी पता है कि हाँ ये मतलब अपनी सेल है, इसे तो बस पैथोजन दिखा तो ये समझ गई कि अब यहाँ पे बुद्धिमानी कौन कर रहा है भाई, ये जो आपकी बॉडी का सेल है, ये जो इन्फेक्टेड सेल है, ये बुद्धिमानी कर रहा है। अब ये साइटोटॉक्सिन सेल को थोड़ी पता है कि हाँ ये अपनी सेल है, इसको बस क्या दिखा, एक बैक्टीरिया दिखा, बैक्टीरिया का ये एंटीजन देखने के लिए मिला। यहाँ पे एंटीजन मीन्स आप समझ रहे हो, antigen means as a identity ले लीजिए आप, आइडेंटिटी ले लीजिए। अगर इसके पास ये एंटीजन ना होता, इसके पास इसी का एंटीजन होता, ये जो सेल है ना, ये सेल इस बैक्टीरिया का एंटीजन अपने ऊपर ना लगाई होती तो साइटोटॉक्सिन सेल इसे छोड़ देता। अब इस साइटोटॉक्सिन सेल को पता है कि ये जो मतलब इस बैक्टीरिया का एंटीजन देखने के लिए मिला तो इसे लगा कि बस ये रहा बैक्टीरिया और इसे ये साइटोटॉक्सिन सेल गटक जाएगा, इसे ख़त्म कर देगा, इसे ख़त्म कर देगा प्रॉपर तरीके से। तो अब क्या होगा कि ये सेल, ये सेल जब ख़त्म हो गया, ये सेल जब ख़त्म हो गया तो दूसरी सेल पहली बात तो इन्फेक्ट नहीं होगी, और दूसरी बात, दूसरी बात ये जो सेल है ना, जो ये जो इन्फेक्टेड सेल है, ये अगल बगल की और सेल को सचेत कर देगा कि भाई तुम लोग तैयार हो जाओ, तुम लोग तैयार हो जाओ, पैथोजन आ चुका है। Okay, virus infected cells secrete protein called interferon. तो ये जो इंटरफेरॉन है ना, यही अदर सेल को मतलब सजग कर देगा, which protect non infected cell from further viral infected. तो ये इंटरफेरॉन और सारी सेल को बता देगा, जो कि जिससे मतलब और सेल इन्फेक्टेड नहीं हो पाएंगे, और ये सेल, ये जो इन्फेक्टेड सेल था ये खुद को डिस्ट्रॉय कर देगा, जिससे बाकी की सेल बच जाएंगी। ओके, तो यार होप है आपको इतनी बातें समझ में आई होंगी। आगे चलते हैं। अब हम यहाँ पे क्या देखते हैं, acquired immunity. Okay, acquired immunity मतलब कि जो कि हमने अपनी लाइफ स्पैन के दौरान कमाई है, जो कि अर्न की है, जो कि गेन की है अपनी लाइफ स्पैन के दौरान। ओके, और इनेट इम्यूनिटी आपको पता है कि हमें भाई विरासत में ही मिली थी। ओके, एक्वायर्ड इम्यूनिटी जो कि हमने बाद में बनाई। On the other hand is pathogen specific, मतलब कि यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे क्या होगा, acquired immunity, acquired immunity as a hero होती है। मतलब जैसा कि अभी हम किसका एग्जांपल लिए थे, मूवी वो बाहुबली, तो वहाँ पे जो लीड रोल होता है, जो बाहुबली होते हैं, हाँ बाहुबली जो होते हैं, तो वो मतलब कि वेरियस टाइप के मतलब औजारों का प्रयोग करते हैं वेरियस टाइप के दुश्मनों के लिए। ओके, बातें समझ रहे हो आप, मतलब कि अलग-अलग तरीके के छुरी चाकू भाले जो भी होता है उसका यूज़ करते हैं अलग-अलग तरीके के दुश्मनों के लिए। ओके, और भल्लाल देव क्या कर रहे थे भाई, वो तो एक ही ले लिए थे, उसी से सबको पीटते थे। तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे जो मतलब पैथोजन होगा, सपोज दिस इज अ मतलब यूनिक पैथोजन, यूनिक, तो इस यूनिक पैथोजन के लिए यूनिक तरीके का इम्यून सिस्टम भी होना चाहिए, यूनिक तरीके का। ओके, आगे पढ़ते हैं, सारी बातें समझ में आएंगी। ओके, तो यार होप है वैसे तो आपको बातें यहीं पे इतनी समझ में आ गई होंगी। ओके, तो अब यूनिक तरीके का अगर पैथोजन आ रहा है, यूनिक तरीके का पैथोजन आ रहा है, तो आपको पहले तो थोड़ी पता है कि हाँ ऐसा यूनिक तरीके का पैथोजन आएगा, इसे मैं पहले से बना के रखूं। हाँ, अगर इम्यूनाइजेशन हुआ है तो वो अलग बात है, लेकिन अगर इम्यूनाइजेशन नहीं हुआ है तो उस केस में आपको थोड़ी पता है कि मेरी बॉडी में ये पैथोजन आएगा, मैं इसके अगेंस्ट पहले से ही बना के रख लूँ इम्यून सिस्टम। ओके, तो ऐसा तो है नहीं। तो जब वो आपकी बॉडी में इंटर करेगा तुरंत फिर उसके बाद सारा काम शुरू होगा। It is characterized by memory. तो ओके, तो जब यहाँ पे ये आया तो ये इसने मेमोरी सेल भी बना ली। ओके, मेमोरी सेल बना ली कब के लिए भाई, नेक्स्ट टाइम के लिए बना ली, नेक्स्ट टाइम के लिए, अगर तुम नेक्स्ट टाइम आओ फिर मिलते हैं। ओके, तो ऐसे टाइप में मतलब कि आपकी बॉडी में कोई पैथोजन आया तो उसके लिए एक यूनिक तरीके का इम्यून सिस्टम बना और इस इम्यून सिस्टम ने मेमोरी सेल भी बगल में बना ली। मेमोरी सेल बन गई है बगल में कि अगर ये पैथोजन अगली बार बॉडी में दिख भर जाए, बस इसको गिरा के मारेंगे। This means that our body when it encounters a pathogen for the first time, अगर पहली बार भाई कोई नया नवेला पैथोजन आया जिसकी जान पहचान तो है नहीं अभी, ये this is suppose this is the pathogen, अभी हमारी बॉडी की इससे जान पहचान तो कुछ है नहीं, कितना हार्मफुल है, कैसे है, क्या है, क्या पता। तो इसके रिस्पेक्ट में, इसके रिस्पेक्ट में हमारी बॉडी जब कोई रिस्पॉन्स करेगी इसके अगेंस्ट, इसके अगेंस्ट जब हमारी बॉडी कोई रिस्पॉन्स करेगी तो उसे हम क्या बोलेंगे, प्राइमरी रिस्पॉन्स बोलेंगे। उसे हम क्या बोलेंगे, this is the primary response, okay, which is low intensity, जो कि काफ़ी स्लो होगा। Okay, first time, first time तो भाई लो इंटेंसिटी का होगा, लेकिन क्या हुआ, मैंने आपको जैसे बताया कि भाई मेमोरी सेल बन गई, अब दूसरी बार आ जाओ तुम। Subsequent encounter with the same pathogen elicits highly intensified secondary or or anamnestic response. तो दूसरी टाइम के लिए तो भाई हम तैयार हैं, आओ तो तुम, ओके। दूसरी टाइम के लिए हम क्यों तैयार हैं, बिकॉज ऑफ हमारे पास मेमोरी सेल बन गई, दूसरी टाइम दिख भी जाओ। This is the ascribe to the fact that our body appears to have memory for the first encounter. तो हमारी बॉडी ने पहले एनकाउंटर में ही, हमारी बॉडी भी भाई चतुर चालाक है, ऐसा नहीं है कि ओके मेमोरी सेल भी चालाक होती हैं। तो फर्स्ट एनकाउंटर टाइम पे हमारी बॉडी ने मेमोरी सेल फॉर्म कर ली थी, है ना, मेमोरी सेल फॉर्म कर ली थी। तो इसीलिए, इसीलिए मैंने आपको बताया ना कि भाई नया नवेला पैथोजन आया जिसके बारे में कोई जान पहचान तो थी नहीं, इसलिए फर्स्ट टाइम में लो इंटेंसिटी का था, लो इंटेंसिटी का रिस्पॉन्स था। तो अच्छा, लो इंटेंसिटी का रिस्पॉन्स कब होता है, जब क्या होता है, प्राइमरी रिस्पॉन्स होता है। प्राइमरी रिस्पॉन्स में लो इंटेंसिटी का रिस्पॉन्स था एंड सेकेंडरी रिस्पॉन्स में क्या होता है, एनामनेस्टिक रिस्पॉन्स में क्या होता है, आते ही मार के गिरा दिया जाता है। Okay, because of memory cell रखी हुई है। The primary and secondary immune system response carried out with the help of two special type of lymphocyte present in our body. तो भाई यहाँ पे अब चाहे प्राइमरी रिस्पॉन्स हो, ध्यान रखिएगा, चाहे प्राइमरी रिस्पॉन्स हो या फिर सेकेंडरी रिस्पॉन्स हो, ये दोनों immune response are carried out with the help of two special type of lymphocyte, जो कि कौन-कौन से लिम्फोसाइट हैं, एक तो T lymphocyte and second one B lymphocyte. तो यार याद रखिएगा ये दोनों लिम्फोसाइट कहाँ से फॉर्म होते हैं, बोथ लिम्फोसाइट, ये दोनों lymphocyte lymph node, lymph node में ध्यान रखिएगा लिम्फ नोड होती है जिसमें दो तरीके के लिम्फोसाइट होते हैं। बातें फिर से सुन लीजिए, लिम्फो, लिम्फ नोड होती है, लिम्फ नोड होती है जिसमें दो लिम्फोसाइट होते हैं, B lymphocyte and second one T lymphocyte. तो याद रखिएगा बी लिम्फोसाइट कितने टाइप का होता है, टू टाइप का होता है। बी लिम्फोसाइट एक क्या होता है, एक प्लाज्मा सेल होती है बी लिम्फोसाइट में, plasma cell, and second one, second one memory cell होती है। कौन सी सेल, मेमोरी सेल होती है। ओके, अब यहाँ पे टी लिम्फोसाइट को निठल्ला ना समझ लीजिएगा, इसका भी बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। मेमोरी सेल कॉज कर लेते हैं। तो यहाँ पे जरा ध्यान दीजिएगा, the the B lymphocyte, B lymphocyte produce an army of protein in response to pathogen into our blood to fight with them. Okay, अभी ध्यान रखिएगा, अभी मेमोरी सेल का भी कुछ काम नहीं है, यहाँ पे प्लाज्मा सेल ही अपनी पूरी की पूरी सेना बना लेती है। ओके, जो कि पैथोजन के अगेंस्ट मार काट एकदम मचा देती है। These proteins are called antibodies. The T cells themselves do not secrete antibodies but B but help B cell produce them. तो यार यहाँ पे जैसा कि आप देख रहे हो, टी सेल टी सेल कोई एंटीबॉडी नहीं बनाती। Okay, do not secrete antibody. T cell कोई एंटीबॉडी सिक्रीट नहीं करती है, लेकिन टी सेल का काम क्या होता है, टी सेल ना इस बी सेल को जगाती है। First of all T cell को ही पता चलता है कि बॉडी में कोई पैथोजन आया, तो ये टी सेल टी सेल दौड़ी दौड़ी जाती है और बी सेल को बोलती है कि भाई अब जाग जाओ, अपनी बॉडी में कोई पैथोजन आया, देखो ऐसे टाइप का पैथोजन है। ओके, तो ये जब बी सेल को जगाती है तो बी सेल अपनी आर्मी सिक्रीट करती है। B cell B cell army secrete करती है जब उसे पता चलता है कि पैथोजन आया। इसीलिए इसीलिए मैंने आपको बताया ना कि यहाँ पे लो लो इंटेंसिटी होती है। ओके, जो प्राइमरी रिस्पॉन्स होता है, जो प्राइमरी रिस्पॉन्स होता है लो इंटेंसिटी का होता है। क्यों? क्योंकि ये टी सेल गई, बी सेल को जगाई कि भाई हाँ ऐसा कोई पैथोजन आया। अब ये बी सेल देखेगा कि कैसा पैथोजन आया है, क्या है ये, तो वो उससे पहले पैथोजन को समझेगा, फिर उसी हिसाब से आर्मी अपनी तैयार करेगा। ओके, अपनी आर्मी तैयार करेगा। लेकिन दूसरी बार में क्या होता है, मेमोरी सेल तो फॉर्म ही है, उसे सब पहले से ही पता है। ओके, तो यहाँ पे जो सेल आर्मी है ये इसके अगेंस्ट काम करते हैं। तो मैंने आपको बताया ना कि भाई टी सेल भी निठल्ला नहीं होता है, टी सेल टी सेल को ही पहले पता चलता है, वो जाके बी सेल को जगाता है। Each antibody molecule has four peptide chain. अभी यहाँ पे आप डायग्राम में देखोगे, ओके, तो जैसा कि मैं आपको बताऊं, यहाँ पे आप क्या देख रहे हो, टी सेल देख रहे हो। टी सेल कितने टाइप की होती हैं, टी सेल मैं आपको बताऊं तो यहाँ पे क्या होता है, साइटोटॉक्सिक सेल। ओके, आपने पीछे देखा था, पीछे आपने क्या देखा था, जब आप साइटोकाइन बैरियर पढ़ रहे थे तो वहां पे भी यही साइटोटॉक्सिक टी सेल ही गई थी। ओके, तो मैंने आपको वहां पे भी बताया था कि भाई टी सेल क्या होता है, मैं आपको बताऊंगी। तो टी सेल यहाँ पे कहाँ गई, T cell, T cell, this is the T cell. यहाँ पे क्या होता है, साइटोटॉक्सिक टी सेल होता है। ओके, और फिर क्या होता है, यहाँ पे ये भी मेमोरी सेल बनाती है। एंड यहाँ पे क्या होता है, एक हेल्पर टी सेल होता है, हेल्पर टी सेल होता है। तो ये जो हेल्पर टी सेल होता है ना, यही दौड़ के जाता है बी सेल के पास, यही दौड़ के जाता है, कहता है कि देखो भाई क्या आया है अपनी बॉडी में, कोई पैथोजन सा लग रहा है, कोई फॉरेन पार्टिकल सा लग रहा है, चलो देखो। तो यहाँ पे बी सेल के पास क्या होती है, बी सेल भी टू टाइप की होती है, एक क्या होती है इसमें प्लाज्मा सेल होती है and second one memory cell होती है। देखो यार बातें ध्यान से सुनिएगा, वरना अगर एक भी टॉपिक छूट गया तो फिर सारी बातें छूट जाएंगी। ओके, बातें ध्यान से सुनिएगा।
तो यहाँ पे क्या होते हैं, मेमोरी सेल जो होती है ये तो बाद के लिए है कि बाद में आओ तब निपटेंगे। और ये जो प्लाज्मा सेल होती है, ये प्लाज्मा सेल तुरंत एक्टिवेट होती है, कहती है कौन है चलो देखते हैं। ओके, तो प्लाज्मा सेल सब समझती है मस्ती है, फिर उसके बाद उसी हिसाब से अपनी आर्मी, ये प्लाज्मा सेल जो होती है ना एक ही होती है पहले तो, ये बी सेल के पास, बी सेल के पास प्लाज्मा सेल एक ही होती है, बहुत ज़्यादा नहीं होती है। फिर क्या होता है जब टी लिम्फोसाइट मैसेज लेके आता है, इसके पास मैसेज करता है कि ऐसा पैथोजन आया है जैसे सिर्फ मतलब, मतलब जिसे तुम मार सकते हो, उसी, उसी बी लिम्फोसाइट पर्टिकुलर उसी बी लिम्फोसाइट के पास जाता है, देख लो भाई अगर तुम मार सकते हो तो। तो फिर जब बी लिम्फोसाइट को पता चलता है हाँ ये तो वही है जिसका मुझे इंतजार था, ओके, तो ये प्लाज्मा सेल क्या करती है, अकेले होती है धड़ाधड़ धड़ाधड़ अपनी आर्मी तैयार कर लेती है। ओके, फिर उसके बाद पैथोजन के ऊपर अटैक तुरंत। और यहाँ पे हम क्या देखते हैं, ईच एंड, अच्छा यहाँ पे इतनी बातें समझ में आई आपको, जो बातें हमने की, T lymphocyte, B lymphocyte, T lymphocyte कितने टाइप का होता है, cytotoxic T lymphocyte, memory T lymphocyte, helper T lymphocyte, दिख रहा है आपको कहाँ कहाँ क्या क्या चल रहा है, यहाँ पे हौच पौच मत करिएगा। ओके, फिर उसके बाद क्या देख रहे हो आप, वी लिम्फोसाइट, यहाँ पे एक हेल्पर टी लिम्फोसाइट होता है। Okay, helper T lymphocyte B lymphocyte के पास आता है, जिसके पास क्या होता है, plasma cell and memory cell. तो ये प्लाज्मा सेल अपनी आर्मी तैयार करती है और पैथोजन के ऊपर जाकर तुरंत अटैक करती है। तो इसी सब प्रोसेस में ना प्राइमरी रिस्पॉन्स में थोड़ा टाइम लग जाता है, लो इंटेंसिटी का होता है, लेकिन सेकेंडरी टाइम में आया तो यार मेमोरी सेल किस दिन के लिए बनी है। ओके, अच्छा हाँ, तो इतनी बातें होप है आपको समझ में आई होंगी यार, प्रॉपर तरीके से बातें की समझ में बातें आनी चाहिए, और यार अगर नहीं आई तो फिर तो मैं क्या ही बोलूँ अब। ओके, वैसे तो बातें आपको समझ में आई होंगी, मुझे पूरा यकीन है। ओके, अब हम आगे बात करते हैं, each antibody molecule has four chain, जैसा कि आप डायग्राम में देख पा रहे हो। ओके, आप डायग्राम में देख पा रहे हो, आप डायग्राम में क्या देख पा रहे हो कि यहाँ पे चार चेन है, चार चेन है, फर्स्ट सेकेंड थर्ड फोर्थ, एक चेन देखो मैं कलर चेंज करूँ थोड़ा सा, दिस, एक चेन ये हो गई पूरी, पूरी एक चेन है, and second third fourth. Okay, यहाँ पे आपको चार चेन देखने के लिए मिल रही है। तो यहाँ पे क्या देख रहे हो आप, यहाँ पे चार चेन है, दो चेन ऐसी है जो कि हैवी चेन है, दो चेन ऐसी है जो कि लाइट चेन है। ओके, दो चेन ऐसी है जो कि कैसी है, लाइट है। ओके, तो यहाँ पे आप एक चीज और देख रहे हो, यहाँ पे क्या है, नाइट्रोजनस बेस है। ओके, और यहाँ पे क्या देख रहे हो आप, यहाँ पे क्या है, कार्बन। तो एक साइड आप क्या देखते हो, this is the five prime end, this is the three prime end, this is the five prime end, this is the three prime end. Okay, बातें समझ रहे हो आप। तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे ये जो आप सांचा देख रहे हो, कट जो देख रहे हो आप, जो टेम्पलेट देख रहे हो यहीं पे आके एंटीजन बाइंड होता है, यहीं पे आके एंटीजन बाइंड होता है और उसी हिसाब से अपना एंटीबॉडी बनाता है। ओके, जैसा कि आप यहाँ पे भी देख रहे हो, this is the antigen binding site. Okay, तो यहाँ पे क्या देख रहे हो, यहाँ पे चार तरीके की पेप्टाइड चेन होती है। कैसी चेन होती है? पेप्टाइड चेन होती है, जो कि कैसी होती है? टू स्मॉल, जिसे हम क्या बोलते हैं, लाइट चेन बोलते हैं, और दो कैसी होती है, लॉन्गर होती हैं, जिसे हम क्या बोलते हैं, टू हैवी चेन बोलते हैं। Hence an antibody is response H two L two, तो हम इसे ऑब्वियसली एच टू एल टू कह सकते हैं। Okay, different types of antibodies are produced in our body, I G A, I G M, I G E, I G E, ये सब क्या है? These are antibodies. ये कैसे काम करते हैं? देखो ये जो होते हैं ये सब एंटीबॉडी सिक्रीट करते हैं। तो ये आई जी ए जो है लाइक दैट लाइसोजाइम, और यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आई जी एम, ये भी अपना एक अलग एंटीबॉडी सिक्रीट करता है। आई जी लाइक दैट, जैसे एलर्जी वगैरह में जो एंटीबॉडी सिक्रीट होते हैं तब काम करता है। आई जी, आई जी जी ये प्लेसेंटा, जब एक फीटल कंडीशन में एंटीबॉडी मदर से फीटल में जाता है, फीटस में जाता है। ओके, एक, एक cartoon of antibody is given in figure 8.4, जो कि अभी आप पीछे देख के आ रहे हो। Because these antibodies are found in the blood, ये सारी एंटीबॉडीज ब्लड में मिलते हैं। The response is also called the humoral immune response. Okay, इसे हम क्या बोलते हैं? ह्यूमोरल इम्यून रिस्पॉन्स। और यहाँ पे एक इम्यून रिस्पॉन्स हम और देखते हैं। एक तो ह्यूमोरल इम्यून रिस्पॉन्स आप देख रहे हो जो कि हमारे ब्लड में होता है। ओके, ह्यूमोरल मतलब कि ब्लड से रिलेटेड। ओके, ह्यूमोरल मीन्स ब्लड से रिलेटेड। ओके, तो यहाँ पे कौन सी सेल काम करेंगी? ब्लड से, sorry B cell, B cell. Okay, ये जो बी सेल होंगी, ये बी सेल कहाँ पे होंगी? हमारे ब्लड में होंगी। अच्छा, आप यहाँ पे देखे थे, आप पीछे क्या देखे थे, यहाँ पे मैंने आपको क्या बताया था, टी सेल में क्या होती है? टी सेल में, टी सेल में होती है साइटोटॉक्सिक सेल होती है। टी सेल में कौन सी सेल होती है? साइटोटॉक्सिक सेल होती है। तो आप एक सेकेंड और पीछे चलिए, जब यहाँ पे आप साइटोकाइन बैरियर देख रहे थे, जब आप साइटोकाइन बैरियर देख रहे थे, तो यहाँ पे कब बात आई है? जब सेल इफेक्ट हुआ। कब बात आई है? जब सेल इफेक्ट हुआ, जब सेल में इन्फेक्शन हुआ। तो अब जब सेल में इन्फेक्शन हुआ तो यहाँ पे कौन आया? साइटोटॉक्सिन सेल आया। कौन सेल आया? साइटोटॉक्सिक सेल आया। ओके, तो इसलिए मैं आपको बोल रही हूँ कि यहाँ पे ह्यूमोरल इम्यून रिस्पॉन्स में कौन काम कर रहा है? बी सेल काम कर रहा है। तो बी सेल अपनी बी, मतलब ये जो बी सेल है ये मेमोरी सेल भी अलग बनाएगा। फिर उसके बाद यहाँ पे जो टी सेल है, टी सेल कब के लिए काम कर रहा होगा? जब सेल में इन्फेक्शन होगा। तो यहाँ पे ये जो बी सेल है ना, ये ब्लड में घूमती रहेगी। इसका काम क्या है? ब्लड में चौकीदारी लगाते रहना, कोई अगर फॉरेन पैथोजन आया है तो उसके उसको मारपीट के ऐसी की तैसी। ओके, बातें समझ रहे हो आप? ब्लड में कौन काम कर रहा है? B cell. Okay, T cell कहाँ पे काम कर रहा है? टी सेल टिश्यू वगैरह में। ओके, तो यहाँ पे क्या देखते हैं, this is the one of the two type of our acquired immune response antibody mediate. और दूसरी हम क्या देखते हैं, cell mediate immunity. Cell mediate immunity जिसे हम क्या बोलते हैं, सी एम आई। तो यहाँ पे क्या काम करता है, टी लिम्फोसाइट, जैसा कि मैंने आपको बताया टी लिम्फोसाइट काम करता है। ओके, देखो क्या होता है कि टी लिम्फोसाइट काम कब करती है। वैसे तो आपने पीछे देखा कि जब सेल में इन्फेक्शन हो जाता है तो वहाँ पे टी लिम्फोसाइट जाके अपना धमाल मचाती हैं। टी लिम्फोसाइट भी तीन तरीके की होती हैं, cytotoxic cell and memory cell and helper cell, helper T cell. Okay, तो सबका अपना अलग अलग काम होता है। तो मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं टी सेल काम कैसे करते हैं। ओके, क्या होता है कि जब ऑर्गन ट्रांसप्लांट होता है, organ transplant, human organs like heart, eye, liver, kidney, kidney fail to in function of satisfactorily. तो यहाँ पे जब ये सब ट्रांसप्लांट किए जाते हैं, is the it is the only remedy to enable the patient to live a normal life. तो ऐसा नहीं है कि ऐसा करो कि एक ऐसा बंदा है जिसका लीवर खराब हुआ, जिसका लीवर खराब हुआ वो इस बंदे से लीवर लेके अपने मतलब ऑर्गन ट्रांसप्लांट करा के फिर चैन से जी रहा है। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता है, क्योंकि इसका भी तो इम्यून सिस्टम है। इसका जो इम्यून सिस्टम है ना, इसकी जो टी सेल है ना, इसका ये जो ये जो लीवर देगा ना इसको, ये जो लीवर देगा ना, इसके लीवर को रिजेक्ट कर देगा। इसके लीवर को रिजेक्ट क्यों कर देगा? सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी भी कुछ होती है भाई, ध्यान रखिएगा, सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी भी कुछ होती है। सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी इसे रिजेक्ट कर देगी, क्योंकि क्यों? क्योंकि ये पहचान जाएगी कि ये अपना ऑर्गन नहीं, ये अपना सेल नहीं है। क्यों? क्योंकि इस पे क्या होंगे, दूसरे के एंटीजन लगे होंगे, तो ये पहचान लेगी और क्या करेगी, उसे खाना स्टार्ट कर देगी। Then the search begins to find suitable donor. Okay, graft from just any source in an animal, other primates, चाहे फिर वो कोई एनिमल हो या फिर प्राइमेट्स हो, जैसा कि मैंने आपको बताया किसी का भी हो, वो ग्राफ्ट्स एक्सेप्ट नहीं करेगी, रिजेक्ट कर देगी। रिजेक्ट सूनर और लेटर, वो एक ना एक दिन रिजेक्ट कर दिया जाएगा। Okay, tissue matching, blood group matching are essential before undertaking any graft. तो ये सब तो होता ही है, टिश्यू का मैच कराया जाता है, ब्लड ग्रुप का मैच कराया जाता है किसी भी ऑर्गन को ट्रांसप्लांट कराने के लिए। Transplant and and even after this patient has taken immunosuppressant, तो चाहे जो पेशेंट होगा अगर वो ऑर्गन ट्रांसप्लांट करा रहा है तो उसे एक ड्रग लेना पड़ेगा। कौन सा ड्रग? इम्यूनोसप्रेसेंट। तो इसकी वजह से क्या होगा, जो इम्यून सिस्टम होगा उसका, ये जो टी सेल होंगी ये सप्रेस हो जाएंगी, ये सप्रेस हो जाएंगी। ओके, वरना ये पूरी लाइफ टाइम ऐसे नॉर्मल नहीं रह सकता है किसी का भी ऑर्गन लेके। Okay, the body is able to differentiate self and non self and the cell mediated immune response the responsible for the graft rejection. तो यहाँ पे ये क्राफ्ट रिजेक्ट कर दिया जाएगा, as simple as that. Okay, तो यहाँ पे जैसा कि मैंने बताया कि ठीक है, ब्लड तो ब्लड ग्रुप मैच हो सकता है, ब्लड ग्रुप मैच हो सकता है, लेकिन ऑर्गन ट्रांसप्लांट कराने के पहले टिश्यू का भी मैच करवाना ज़रूरी है। अगर टिश्यू का आप मैच करवा रहे हो तो ऑब्वियसली टिश्यू मैच नहीं होगा, तो यहाँ पे टिश्यू तो मैच होगा नहीं। तो यहाँ पे क्या होगा कि ये जो मेडिएटेड इम्यूनिटी है आपकी, mediated immunity CMI, cell mediated immunity, cell mediated immunity आपकी एक्टिवेट होगी और क्या होगा कि आपने जो खुशी खुशी इस बंदे का लीवर लिया है ना, उसे क्या कर देगी, रिजेक्ट कर देगी और फिर से आपकी पहले वाली कंडीशन आ जाएगी, आप फिर से बिना लीवर के रह जाओगे। तो इसलिए अगर आपको लीवर के साथ जीना है, मतलब जो मतलब कि आपने ऑर्गन ट्रांसप्लांट करवाया है, किसी दूसरे बंदे से ऑर्गन लिया है, फिर चाहे वो आई हो, लीवर हो, किडनी हो, कोई भी ऑर्गन हो, हार्ट हो, कोई भी ऑर्गन हो, उसके लिए आपको एक ड्रग लेना पड़ेगा, क्या, इम्यूनोसप्रेसेंट्स। तो ये क्या करेगा, आपके इम्यून सिस्टम को सप्रेस कर देगा और ये immunosuppressant for the life time. Okay, तो यार होप है आपको बातें समझ में आई होंगी। तो यहाँ पे आपसे आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनता है, वो क्या है, this is the CMI, CMI क्या, सेल मेडिएटेड इम्यूनिटी। तो यार ये बातें आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होती हैं। ओके, सीएमआई, सीएमआई काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो सीएमआई क्या काम करता है, कैसे काम करता है, क्यों काम करता है, बातें ध्यान रखिएगा। बस इतना ध्यान रखिएगा कि ये जो सीएमआई है, CMI T lymphocyte mediated, okay, तो ये सीएमआई क्या कहेगा कि हमें दूसरे का ऑर्गन नहीं लेना है। ये सीएमआई एक्टिवेट हो जाएगा तो आपने जो खुशी खुशी किसी का ऑर्गन लिया है ये उसे वापस तो देने जाएगा नहीं, ऑब्वियसली, ओके, वापस तो देने जाएगा नहीं, तो ये क्या करेगा, उसे रिजेक्ट कर देगा, भाड़ में जाए वो ऑर्गन। ओके, तो उसे दूसरे के ऑर्गन से कोई मतलब नहीं है। सीएमआई एक्टिवेट हुआ तो उसे रिजेक्ट कर देगा। अगर रिजेक्ट नहीं करवाना है आपको, आपने इतने पैसे खर्च किए हैं, तो क्या होगा, इम्यूनोसप्रेसेंट लेना होगा। ओके, वो भी लाइफ टाइम। ओके, आगे चलते हैं। तो यहाँ पे हम एक्टिव एंड पैसिव इम्यूनिटी पढ़ेंगे। तो यहाँ पे आपको नाम से कुछ बातें समझ में आ रही हैं, active and passive immunity. Okay, तो देखते हैं वैसे क्या कुछ बातें हैं। मैं आपको बताऊं एक्टिव इम्यूनिटी मीन्स क्या होता है। Active immunity, active immunity means होता है, देखो हमें क्या पता है कि किसी की बॉडी में अगर कोई पैथोजन आता है, कोई फॉरेन एंटीजन आता है, तो उसके अगेंस्ट हमारी बॉडी हमारी बॉडी एंटीबॉडी तैयार करती है उससे फाइट करने के लिए, उस फॉरेन एंटीजन के खिलाफ। ओके, तो यहाँ पे जो मतलब एंटीजन हो, फिर चाहे वो डेड माइक्रोब्स हो या फिर वो खुद से आया हो, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि भाई जब इम्यूनाइजेशन होता है तो वहाँ पे क्या होता है कि एक मतलब अधमरा अधमरा एंटीजन आपकी बॉडी में डाला जाता है जो कि बीमारी कॉज करने लायक नहीं होता है। तो ऐसी कुछ बातें यहाँ पे ज़रा ध्यान दीजिएगा। When a host is exposed to antigen which may be in the form of living, चाहे वो जिंदा हो या फिर डेड माइक्रोब्स हो या फिर अदर कोई प्रोटीन हो, हाँ बस वो फॉरेन ऑर्गेनिज्म होना चाहिए। ओके, तो उसके खिलाफ बातें ध्यान से सुनिएगा, चाहे वो लिविंग हो, नॉन लिविंग हो, डेड माइक्रोब्स हो, अदर प्रोटीन हो, antibodies are produced in the host body. अगर जिसकी बॉडी में वो एंटीजन है, वो फॉरेन ऑर्गेनिज्म है, अगर वही बॉडी, ध्यान से सुनिएगा बातें, अगर वही पर्टिकुलर बॉडी एंटीबॉडी तैयार करती है उस एंटीजन के अगेंस्ट, तो हम उसे क्या बोलेंगे? Active immunity. As simple as that. बातें बहुत सिंपल है। ओके, ध्यान से सुनिएगा बातें, बातें बहुत सिंपल है यार, यहाँ पे है कुछ नहीं, बस इतनी सी बात बोली जा रही है एक्टिव इम्यूनिटी के लिए। ओके, एक्टिव इम्यूनिटी के लिए बस इतनी सी बात बोली जा रही है कि जिस बॉडी के अंदर जिस बॉडी के अंदर वो कोई पैथोजन इंटर कर रहा है, जिस बॉडी के अंदर वो कोई फॉरेन ऑर्गेनिज्म इंटर कर रहा है, उसी मतलब उसी की बॉडी उसी की बॉडी अगर एंटीबॉडी तैयार कर रही है उस फॉरेन पैथोजन के against, that's known as active immunity. तो कुछ ऐसी बातें पैसिव इम्यूनिटी में है, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं बातों का कि हो ना हो इसी का अगेंस्ट होगा। अगर वो खुद पर्टिकुलर वो बॉडी अगर एंटीबॉडी तैयार कर रही है तो पैसिव इम्यूनिटी में यही होगा कि पैसिव इम्यूनिटी में जो एंटीबॉडी होगी, एंटीजन के अगेंस्ट जो एंटीबॉडी होगी वो कहीं बाहर से मिल रही होगी, रेडीमेड मिल रही होगी, ऐसी ही कुछ बातें होंगी, है ना। तो हाँ जी बिल्कुल ऐसी ही बातें हैं। देखते हैं, when a ready-made antibodies are directly given a, given to protect the body against foreign agents. Okay, अगर foreign agents के जो foreign particle आए हैं, foreign organism आए हैं, उसके against जो antibodies दी जा रही हैं वो ready-made है, मतलब कि बनी बनाई बाहर से कहीं से दे दी जा रही है। जो बॉडी है मतलब कि जिसके अंदर वो पैथोजन है उसे मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ रही, उसके इम्यून सिस्टम को कोई मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो एंटीबॉडी है वो बाहर से प्रोवाइड कराई जा रही है, वो रेडीमेड है। वो क्या है, वो रेडीमेड है, उसे हम क्या बोलेंगे, पैसिव इम्यूनिटी के नाम से जानते हैं। तो देखो यार, आप पीछे भी पढ़े थे ये जो पैसिव इम्यूनिटी होती है इसके बारे में, जैसे कि आप पढ़े थे बैक्टीरिया या ईस्ट वगैरह से। वैसे तो आप पीछे वाले चैप्टर में ये सारी बातें पढ़ के आए हो, लेकिन हाँ आगे कुछ ओवरव्यू देखते हैं। तो मैं इसका एक बहुत ही प्यारा सा एग्जाम्पल दूं अगर पैसिव इम्यूनिटी का, तो कोलेस्ट्रम होता है। कोलेस्ट्रम जानते हो किसे बोलते हैं यार? The yellowish fluid colostrum secrete by mother during the इनिशियल डेज, ध्यान से सुनिएगा बातें, इनिशियल डेज, इनिशियल, देखो यार इसीलिए बातें बोली जाती हैं कि जो बच्चे को, बच्चे को माँ का पहला गाढ़ा पीला दूध ही पिलाना चाहिए। क्यों? क्योंकि उसमें जो है, उसमें इम्यूनिटी बहुत अच्छे लेवल की होती है। ओके, क्या उसमें इम्यूनिटी बहुत अच्छे लेवल की होती है? मैंने आपको क्या बताया था कि कौन सी इम्यूनिटी होगी भाई कोलेस्ट्रम में? आईजीजी। ओके, बातें ध्यान से सुनिएगा, यहाँ पे कौन सी इम्यूनिटी होगी? आईजीजी। देखो इसीलिए इतने सारे एड्स भी किए जाते हैं कि माँ का जो पहला गाढ़ा पीला दूध होता है वो बच्चे के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है, काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होता है। और जिस बच्चे को ये माँ का पहला गाढ़ा पीला दूध मिल गया, मतलब कुछ दिनों तक, जैसे सिक्स मंथ वगैरह हो गए, सिक्स मंथ के लिए तो एड्स में काफ़ी ज़्यादा दिया जाता है, काफ़ी ज़्यादा प्रमोट किया जाता है इसके लिए। तो हाँ, मैं ये बोल रही थी कि ये जो पहला गाढ़ा पीला दूध है, अगर किसी बच्चे को मिल गया, ओके, प्रॉपर टाइम तक, मतलब किसी को अगर मिल गया तो वो अपनी पूरी लाइफ टाइम तक, वो अपने पूरे लाइफ स्पैन तक कई सारी बीमारियों से प्रॉपर तरीके से लड़ सकता है, उसकी इम्यूनिटी अच्छे लेवल की डेवलप हो जाएगी। ओके, तो ये कोलेस्ट्रम जो है, कोलेस्ट्रम ये कहाँ से मिल रहा है? बाहर से मिल रहा है ना। कोई भी बॉडी अगर उसे बाहर से मिल रहा है तो ऑब्वियसली आप समझ सकते हो भाई, passive immunity. Okay, initial days of lactation has abundant antibodies. और कैसे एंटीबॉडीज होती है? आईजीए। ओके, सॉरी, यहाँ पे मैंने आपको आईजीजी बताया। आईजीजी कहाँ पे मिलता है, यहाँ पे ध्यान से जरा बातें सुन लीजिएगा। यहाँ पे कौन सी एंटीबॉडी होती है? आईजीए होती है। और जो मैंने आपको बताया आईजीजी, आईजीजी मैंने आपको यहाँ पे बताया था, ये कहाँ के लिए होती है? प्लेसेंटा। मैंने आपको बताया था ना, सॉरी आईजीजी, आईजीजी, ओके। और ये जो आईजीजी है ये कहाँ के लिए? Placenta. Okay, the foetus also receive some antibodies from the their mother through the placenta during pregnancy. Pregnancy के टाइम पे, ओके, प्रेगनेंसी के टाइम पे ये प्लेसेंटा होता है, तो यहाँ प्लेसेंटा से, प्लेसेंटा से कुछ, कुछ एंटीबॉडीज फीटस को मिलती हैं। ओके, कुछ एंटीबॉडीज फीटस को मिलती हैं कहाँ से? प्लेसेंटा से ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, जो कि किस फॉर्म में होती है? आईजीजी, आईजीजी। ओके, तो यार होप है आपको इतनी बातें समझ में आई होंगी कि हम आई, सॉरी, ये तो हाँ समझ में आया ही होगा कि आईजीए क्या है, आईजीजी क्या है। Okay, active immunity and passive immunity, hope है आपको समझ में आई होंगी। आगे चलते हैं वैक्सीनेशन एंड इम्यूनाइजेशन। तो यार इसमें बहुत ज़्यादा कुछ है नहीं वैक्सीनेशन एंड इम्यूनाइजेशन में। तो यहाँ पे आपको इतना पता है ना कि हमारी बॉडी में, हमारी बॉडी में जो वैक्सीनेशन होता है वो किस प्रिंसिपल पे होता है, कैसे होता है। The principles of immunization और vaccination is based on the property of memory of the immune system. Okay, तो यहाँ पे एक्चुअली होता क्या है, देखो जो वैक्सीनेशन या इम्यूनाइजेशन किया जाता है, आपने देखा है कि जो बच्चे मतलब पाँच साल तक जो वैक्सीनेशन होता है बच्चों में, पाँच साल या छः साल कुछ है, ओके, तो वहाँ पे क्या होता है, अगर बच्चे बीमार नहीं है फिर भी वैक्सीन लगाई जाती है। तो देखो यार, मैं आपको बताऊं कि इसका सीधा सा सिद्धांत ये होता है, सीधा सा मोटो ये होता है कि हमारी बॉडी में, हमारी बॉडी में उस पैथोजन के अगेंस्ट, उस पैथोजन के अगेंस्ट एंटीबॉडी पहले से ही बना के रख लेनी है, मेमोरी सेल पहले से ही बना के रख लेनी है। उस पैथोजन के खिलाफ, उस पैथोजन के खिलाफ हमें पहले से ही अलर्ट हो जाना है, जो कि अभी हमें, हमारी बॉडी में है नहीं। अगर कल को वो आता है, अगर कल को वो पैथोजन हमारी बॉडी में आता है तो हमारी आर्मी पहले से तैयार है और आते ही हम उसे मार के गिरा दें। वैक्सीनेशन का सिर्फ इतना सा सिद्धांत होता है। मैं आपको बताऊं कि सपोज कोई बैक्टीरिया है या कोई भी पैथोजन है, वायरस है, कुछ भी है, उसे हम क्या करते हैं, हीट किल्ड करते हैं, मतलब एक ऐसी कंडीशन पे लाके पहुंचा देते हैं, ऐसी कंडीशन पे लाके पहुंचा देते हैं कि वो डिजीज कॉज करने लायक ना बचे। ओके, समझ रहे हो? मतलब ऐसे समझो जैसे कि, जैसे कि कोई एक छोटा, एक छोटा टेररिस्ट, एक छोटा टेररिस्ट हमारी कंट्री में भेजा गया है किसी अदर कंट्री के थ्रू, किसी अदर कंट्री से एक छोटा सा टेररिस्ट हमारी कंट्री में भेजा गया, तो उस छोटे टेररिस्ट को देख के हम ये तो पता लगा लेंगे कि हाँ उसका मतलब जो ड्रेस वगैरह होगा, जो मतलब कुछ ऐसा कोड, उस, उसका कोड क्या होगा, उसके ऊपर लगे उसके एंटीजन, उसके ऊपर लगे उसके एंटीजन उसको कोड कर रहे होंगे कि ये क्या है, टेररिस्ट है। तो हमारी जो, हमारी जो मतलब आर्मी होगी, हमारी जो आर्मी होगी वो तैयार हो जाएगी, वो पहले से तैयार हो जाएगी कि अगर ये छोटा टेररिस्ट आज आया है तो हो ना हो कल बड़ा टेररिस्ट आएगा, तो उसी हिसाब से हमारी बॉडी मेमोरी सेल बना के पहले से रख लेती है कि अगर ऐसा कोई पैथोजन हमारी बॉडी में, ऐसा कोई एंटीजन हमारी बॉडी में आता है तो हम उसे उसके लिए तैयार रहें, उसे ख़त्म कर दें। Okay, in vaccination a preparation of antigenic protein, antigenic protein, antigenic protein of pathogen are inactivate weakened pathogen. जो क्या किया जाता है, वैक्स, वैक्सीन जिसे हम बोल रहे हैं पैथोजन, मतलब जो कि इनएक्टिवेट है, वीकेंड है, वीकेंड पैथोजन, इनएक्टिवेट पैथोजन जिसे हम क्या बोल रहे हैं vaccine are, are introduce into our body. Okay, तो ये वीकेंड पैथोजन हमारी बॉडी में जब डाल दिया जाता है, डाल दिया जाता है, the antibody produce in the body against the antigens would neutralize the pathogenic agent during actual infection. Okay, the vaccine, the vaccines are also generate memory cell, B और टी दोनों, ध्यान रखिएगा, मैंने आपको पहले भी बताया था कि जो ये बी लिम्फोसाइट है एंड टी लिम्फोसाइट है, दोनों के पास, दोनों के पास मेमोरी सेल होती हैं, फिर चाहे वो टी, टी मेमोरी सेल हो चाहे बी मेमोरी सेल हो। ओके, बी मेमोरी सेल भी बनती हैं, टी मेमोरी सेल भी बनती हैं। ओके, टी ये दोनों किस लिए बनती हैं कि अगर दोबारा से हमारी बॉडी में कोई ऐसा पैथोजन आता है तो उसका तो उसका खात्मा कर दिया जाए। तो यार होप है आपको इतनी ये सारी बातें समझ में आ रही होंगी। तो यहाँ पे आपकी बुक में क्या लिखा है, यही सारी बातें लिखी गई हैं। तो आप देखिए यहाँ पे आप जरा देखिए, if a person is infected with the some deadly microbes to which quick immune response to is required in the case of tetanus. Tetanus के केस में क्या होता है, जैसे टिटनेस हो गया या फिर स्नैक बाइट हो गया, तो इस सब केस में, इन सब केस में क्या किया जाता है कि क्विक इम्यून रिस्पॉन्स दिया जाता है। क्विक इम्यून रिस्पॉन्स इसलिए दिया जाता है कि देखो हमें क्या पता है कि हमारी बॉडी, हमारी बॉडी प्राइमरी रिस्पॉन्स में टाइम लगाएगी, है ना। क्यों टाइम लगाएगी? हमारी बॉडी प्राइमरी रिस्पॉन्स में टाइम लगाएगी, प्राइमरी रिस्पॉन्स देने में टाइम लगाएगी, और जब तक प्राइमरी रिस्पॉन्स आएगा ना तो भाई हुई क्या है, स्नैक बाइट हुई है। अब स्नैक बाइट में अगर प्राइमरी रिस्पॉन्स मतलब कि नेचुरल के लिए देखते रह गए कि हमारी मतलब कि हमारी बॉडी जो इम्यून बनाएगी, हमारी बॉडी जो प्रोटेक्शन करेगी, उसी से मैं मतलब कि पैसिव इम्यूनाइजेशन नहीं कराऊंगी, तो इस केस में तो दिक्कत हो जाएगी ना भाई। स्नैक बाइट है, जब तक हमारी बॉडी इम्यून सिस्टम जब तक पता लगाएगी कि भाई ये कैसा पैथोजन आया है हमारी बॉडी में, जब तक हमारी टी सेल, जब तक हमारी टी सेल बी सेल के पास संदेशा लेके जाएगी, बी सेल के पास मैसेज लेके जाएगी ना, तब तक यहाँ स्नैक बाइटिंग में तो केस ही खत्म हो जाएगा, मतलब कि इंसान की डेथ हो जाएगी। तब कहाँ फिर इसीलिए, इसीलिए यहाँ पे क्या किया जाता है कि क्विक इम्यून रिस्पॉन्स देने की कोशिश की जाती है, बिकॉज ऑफ प्राइमरी रिस्पॉन्स तो टाइम लगा देता है। हाँ वो अलग बात है, दूसरी बात के लिए, दूसरी बार के लिए मेमोरी सेल बन जाती है, लेकिन दूसरी बार भी ध्यान रखिएगा मेमोरी सेल तो बनी रहती है, लेकिन ये सब में टाइम लगता है, हमारी इम्यून सिस्टम जो होती है उनको जागने में टाइम लगता है। ये स्नैक बाइट के दौरान क्या करता है, स्नैक ऐसा टॉक्सिक सब्सटेंस छोड़ता है जो कि आपके पूरे नर्वस सिस्टम को पैरालाइज्ड कर देगा, और यार अगर नर्वस सिस्टम पैरालाइज्ड हो रहा है तो आप समझ सकते हो क्या होगा। हाँ यहाँ पे एक बात और ध्यान रखिएगा, टिटनेस के दौरान या फिर स्नैक बाइटिंग के दौरान जो क्विक इम्यून रिस्पॉन्स दिया जाता है वो क्या है, पैसिव इम्यूनाइजेशन है। पैसिव इम्यूनाइजेशन क्यों है? क्योंकि इसमें आपकी बॉडी थोड़ी ना इम्यून सिस्टम जनरेट कर रही है, आपकी बॉडी थोड़ी ना इम्यून सिस्टम बना, बना रही है, ये तो बाहर से दिया जा रहा है। ओके, तो यार होप है आपको बातें समझ में आई होंगी। और जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि यहाँ पे ये जो तैयार किए जाते हैं, recombinant DNA technology has allowed the production of antigenic polypeptide of pathogen in bacteria और ईस्ट। तो ये सारी बातें तो हम लास्ट वाले चैप्टर में भी कर लिए थे। तो यहाँ पे हम क्या देखते हैं, एलर्जीज। एलर्जी में देखते हैं कि यहाँ पे क्या काम करता है, कैसा इम्यून सिस्टम काम करता है। यहाँ पे क्या काम करता है, आईजीई, आईजीई इम्यून सिस्टम काम करता है। ओके, तो यहाँ पे एलर्जी आपने सुना होगा ना, आपको भी होती होगी, मतलब मोस्ट ऑफ लोगों को होती है, और आजकल तो कुछ ज़्यादा ही होती है बिकॉज ऑफ हमारा इम्यून सिस्टम जो है ना उतना अच्छा नहीं है।
पहले के कंडीशन में पहले के लोग जो हुआ करते थे उनका इम्यून सिस्टम बहुत अच्छा हुआ करता था। या फिर आपने एक बात नोटिस की होगी कि जो गरीब के बच्चे होते हैं, मतलब जो थोड़ा सा अभाव में पले होते हैं, उन्हें मतलब बीमारी बहुत कम होती है। आप कभी नोटिस किए होंगे ये सब बातें, वो बच्चे बहुत कम बीमार होते हैं। और जिन बच्चों को जितनी ज़्यादा सुख सुविधाएं, जितनी ज़्यादा प्रोटेक्शन, वो बच्चे उतना बीमार होते हैं। बातें समझ रहे हो आप, क्यों ऐसा क्यों होता है? तो वो जो बच्चे होते हैं ना, वो मतलब उनके अंदर उनकी जो इम्यून सिस्टम होता है, उनका जो इम्यून सिस्टम होता है ना, वो पीक लेवल का होता है, उनका इम्यून सिस्टम अच्छा होता है, दैट्स वाई वो बीमार कम होते हैं। उनकी बॉडी पहले से तैयार होती है, उनकी बॉडी में लॉट्स ऑफ मेमोरी सेल होती हैं। ओके, जो थोड़े वैसे होते हैं, मतलब कि ठीक ठाक माहौल में होते हैं, उनकी बॉडी में उतने ही इम्यून सिस्टम, उनकी बॉडी में उतनी ही मेमोरी सेल कम होती हैं। तो यहाँ पे एलर्जीज की बात करें, मोस्ट ऑफ लोगों को होती हैं एलर्जीज। किसी को किसी चीज़ से एलर्जी है, किसी को किसी चीज़ से एलर्जी है, तो सबको अपने अपने डिफरेंट डिफरेंट तरीके की एलर्जी डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस पे। आप कहीं नई जगह पे गए तो आपको वहाँ पे कुछ अलग चीज़ों से अलग तरीके की एलर्जी है। तो एलर्जी का मतलब क्या होता है मैं आपको बताऊं, आपका ये जो इम्यून सिस्टम होता है ना, ये थोड़ा सा ओवर स्मार्ट बनने लगता है, आपका इम्यून सिस्टम थोड़ा सा ओवर एक्टिव होने लगता है। ओके, यहाँ पे क्या देखते हैं, when you have gone to a new places and suddenly you started sneezing, wheezing for no reason and and when you come away, आप जब अपने टाइम पे, मतलब आ, अपने टाइम पे नहीं, मतलब कि अपने डेली लाइफ वाले में, अपने डेली वाले उसमें फिर से आ जाते हो, तो आप क्या देखते हो कि सिम्टम्स गायब हो जाते हैं। लेकिन ऐसा क्यों, ऐसा क्यों? तो क्या होता है, some of us are sensitive to some particles in the environment. तो यहाँ पे क्या होता है कि कुछ ह्यूमन क्या होते हैं कि इन्वायरमेंट के कुछ पार्टिकल से थोड़े से सेंसिटिव होते हैं, लाइक दैट पॉलन, माइट्स या फिर डस्ट वगैरह हो गया, तो इनसे सबसे कुछ लोगों को प्रॉब्लम होती है। और ये अलग अलग, और ये सब चीज़ें अलग अलग जगहों पे अलग अलग हो सकते हैं, ऐसा नहीं है कि किसी एक जगह पे एक ही चीज़ से हो सकती है। Okay, the exaggerated response the immune system to certain antigen present the environment and called allergy. और जो, और आप यहाँ पे देख रहे हो ना, जो कि ये एलर्जी को कॉज करते हैं, लाइक दैट पॉलन हो गया, माइट्स हो गया, डस्ट हो गया, इन्हें हम क्या बोलते हैं, इन्हें हम क्या बोलते हैं, इन्हें हम बोलते हैं एलर्जेंस बोलते हैं। इन्हें हम क्या बोलते हैं, एलर्जेंस बोलते हैं। और क्या होता है, the exaggerated response the immune system to certain antigen present in the environment is called allergy. इसे हम क्या बोलते हैं, एलर्जी बोलते हैं। Okay, the substance to which such as immune response to produce are called allergens. तो मैंने आपको बताया है ये जो सब्सटेंस है जो कि इम्यून रिस्पॉन्स को ऐसे बेवजह फालतू में, ओके, मैंने आपको बताया ना, ये थोड़ा सा मतलब ओवर स्मार्ट बनने लगता है, इम्यून अपना मतलब थोड़ा सा ओवर स्मार्ट बनने लगता है कि छोटी छोटी चीज़ों पे भी ये एक्टिवेट होने लगता है। ओके, तो यहाँ पे ये जो सब्सटेंस ऐसे होते हैं जो कि इम्यून रिस्पॉन्स को ओरिजिनेट कर देते हैं, प्रोड्यूस कर देते हैं, दैट्स आर कॉल्ड एलर्जेंस। जैसा कि आप यहाँ पे देखें, पॉलन जब पॉलन के सीजन में जब पॉलन ऐसे उड़ रहे होते हैं तो उसे मतलब उससे कुछ लोगों को एलर्जी होती है, कुछ लोगों को धूल वूल से की वजह से बहुत ज़्यादा डस्ट से बहुत ज़्यादा एलर्जी होती है, वहाँ पे वो लोग छींकने लग जाते हैं, आंखों से पानी आने लग जाता है, नाक से पानी आने लग जाता है, सफोकेशन होती है, घुटन सी लगने लगती है। ओके, तो इन सब चीज़ों को हम एलर्जी बोलते हैं। ये सब कॉमन बातें हैं। और यहाँ पे कौन सा एंटीबॉडी काम करता है, कौन सा एंटीबॉडी काम करता है भाई आप बताओ ज़रा, आईजीई, आईजीई टाइप का। ओके, आपको ये सारी बातें याद होनी चाहिए, आईजीई टाइप का। Okay, common examples of allergens are mites in dust, pollens, animal dander, ऐसे मतलब ढेर सारी चीज़ें होती हैं। ओके, वैसे तो मैंने अधिकतर यही देखा है डस्ट वस्ट से मतलब लोगों को काफ़ी ज़्यादा एलर्जी होती है। Symptoms of allergy reaction including sneezing, watery no eyes, running nose and difficulty in breathing. Okay, तो मोस्ट ऑफ लोगों को ऐसा होता है। ओके, एलर्जी, और यहाँ पे क्या काम करता है, आईजीई, आईजीई टाइप का antigen. Okay, allergy due to release the chemical like histamine and serotonin from most of cells. तो इन केसेस में यही होता है कि यहाँ पे कुछ ड्रग्स दिए जाते हैं like antihistamine, adrenaline and steroid quickly reduce the symptoms of allergy. तो यहाँ पे कुछ नहीं होता है कि कुछ ऐसे ड्रग दिए जाते हैं लाइक दैट एंटीहिस्टामिन, एड्रीनलिन, स्टेरॉइड। तो ये सब क्या करते हैं कि जो सिम्टम्स होता है, जो सिम्टम्स होता है उसे दबा देते हैं। और वहीं पे अगर देखा जाए कि आजकल के दिनों में, जैसा कि मैंने आपको बताया कि आजकल के दिनों में क्या हो गया है कि सबकी बात करूँ, सबका जो इम्यून सिस्टम है ना वो कैसा जा रहा है, लो जा रहा है। वो कैसा जा रहा है, लो जा रहा है। क्यों ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि मतलब भाई क्या होता है कि आजकल साफ सफाई हर जगह है तो मतलब उतनी ज़्यादा वो नहीं है, तो ये हो रहा है कि भाई हाँ डिटॉल से नहलाओ ये बच्चों को और सारी चीज़ें मतलब एकदम से ऐसा साफ सफाई, तो इसकी वजह से लोगों का जो मेमोरी सेल है, जो मेमोरी सेल है वो नहीं बन पा रही है और इम्यून सिस्टम भी वैसे बैठा का बैठा है, तो मतलब वो बहुत ज़्यादा काम भी नहीं कर रहा है। सो इम्यून सिस्टम बहुत लो जा रहा है। And more sensitivity to allergens, तो यहाँ पे एलर्जेंस से भी काफ़ी ज़्यादा लोग सेंसिटिव होते हैं। किसी को धूप से है, किसी को धूल से है, किसी को पॉलन से है, किसी को स्ट्रॉ वगैरह से है, तो मतलब सबकी अपने अपने तरीके की प्रॉब्लम है। तो यहाँ पे मैंने देखा है यार, मैंने देखा है, मैं एकदम आंखों देखी बात बता रही हूँ, काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव होते जा रहे हैं लोग। ओके, मैं ही क्या, आप लोग खुद भी देखे होंगे। ओके, तो आगे चलते हैं। तो ये सारी बातें कॉमन कॉमन सी हैं, आपकी डेली लाइफ में आपको देखने के लिए मिलती हैं। ओके, अब हम बात करते हैं auto immunity. Okay, auto immunity क्या होता है?
मैं आपको बताऊं ऑटो इम्यूनिटी क्या होता है। देखो यार क्या होता है कि आपकी बॉडी में, आपकी बॉडी के पास मतलब ऐसी पावर है, ऐसी पावर है कि मतलब वो अपनी सेल और पराई सेल में डिफरेंस बराबर रख पाए। मतलब ये प्रॉपर तरीके से जान लेता है कि हमारी बॉडी का सेल कौन सा है और दूसरी बॉडी का सेल कौन सा है। तो क्या होता है यहाँ जब ये मतलब ऑटो इम्यूनिटी में क्या होता है, यहाँ पे एक disease होती है, इस मतलब ऑटो इम्यूनिटी वाले केस में क्या हो जाता है कि ये जो तो मतलब इनके बीच का जो रिकॉग्नाइज करने का जो पावर होगा, सेल्फ सेल और नॉन सेल्फ सेल को रिकॉग्नाइज करने का जो पावर होगा वही कम हो जाएगा। यहाँ पे यहाँ पे एक disease होती है रूमेटॉइड अर्थराइटिस। तो इस disease में यही होता है कि यहाँ पे जो है self cell and non self cell में डिफरेंस नहीं कर पाती है body. Memory based acquired immunity evolve in higher vertebrate based on the ability of differentiate foreign organism. Foreign organism जैसे कि जिसे हम पैथोजन बोलते हैं, एंटीबॉडी बोलते हैं, एंटीजन्स बोलते हैं, ओके, एंटीजन्स बोलते हैं फ्रॉम सेल्फ सेल। तो एंटीजन मतलब पैथोजन और सेल्फ सेल के बीच में डिफरेंस करने की एबिलिटी होती है हमारी बॉडी में। तो वही क्या होता है, while we still do not understand the basis of this two corollaries of the ability have to be understood. तो यही होता है कि जब हमारी बॉडी इन दोनों सेल में प्रॉपर तरीके से डिफरेंस नहीं कर पाती है, प्रॉपर तरीके से रिकॉग्नाइज नहीं कर पाती है, तो यहाँ पे ये प्रॉब्लम हो जाती है किसकी, ऑटो इम्यून की। ओके, तो मैं आपको बताऊं कि ऑटो इम्यून में एक्चुअली होता क्या है। ऑटो इम्यून में यहाँ पे होता क्या है कि जो हमारा इम्यून सिस्टम है ना, जो हमारा इम्यून सिस्टम है वो हमारी अपनी सेल पे, सेल्फ सेल पे, अपने लोगों पे ही, अपने लोगों पे ही अटैक कर देता है। वो पहचान नहीं पाता है। क्यों? क्योंकि उसमें जो है ये पावर जो है और मतलब self cell and non self cell में रिकॉग्नाइज करने की जो पावर है वो कम हो गई है। ऐसे मान के चलिए आंखों की रोशनी कम हो गई है, आंखों की रोशनी कम हो जाने के कारण ये बंदा, ये इंसान जो है ये क्या करता है, ये अपने बच्चों को मारना तो नहीं चाहता है, लेकिन इसके आंखों की रोशनी प्रॉपर नहीं है, तो ये अपने और बच्चों को जो बाहर से आए हैं, जो गंदे बच्चे हैं, जो बाहर से आए हैं, उन्हें मारने के साथ साथ ये अपने बच्चों को भी मार पीट के भगा देता है। तो सेम यही कुछ चीज़ें यहाँ पे हैं। होप है आप रिलेट कर पा रहे होगे, बातें समझ पा रहे होगे। ओके, तो यहाँ पे भी वही होता है, यहाँ पे जो disease कॉज हो जाती है rheumatoid arthritis which affect many people in our society in auto immune disease. Okay, तो यहाँ पे क्या होता है, sometimes sometimes due to the genetic and other unknown reason, other unknown reason या फिर कुछ जेनेटिक जेनेटिक रीजन होती हैं। Okay, the body attack self cell. Okay, this result in damage the body and called auto immune. तो यहाँ पे ऑब्वियसली यार अगर बॉडी के सेल का क्षरण हो रहा है, बॉडी की सेल मर रही हैं, तो क्या होगा कि यहाँ पे हमारी बॉडी को नुकसान होगा, जिसे हम क्या बोल रहे हैं, ऑटो इम्यून। ओके, यहाँ पे हम क्या देखते हैं, immune system in the body. Okay, immune system in the body. The human immune system consist of lymphoid organ. तो लिम्फॉइड ऑर्गन में मैंने आपको क्या बताया था, फैगोसाइटिक सेल होती है। फैगोसाइटिक सेल कौन कौन सी होती हैं आप जरा बताइए। फैगोसाइटिक सेल कौन कौन सी होती है भाई? दो होती हैं। अब दो कौन कौन सी होती हैं जरा आप बताओ। B cell and T cell, पता होनी चाहिए बातें। ओके, बातें पता होनी चाहिए बिकॉज ऑफ यार ये सारी बातें आपके एग्जाम में पूछी जाएंगी, थोड़ा सीरियस ले लो। ओके, तो कुछ टिश्यूज भी होते हैं जो आपके पूरे इम्यून सिस्टम में होते हैं और कुछ सेल होती है। देखो इम्यून सिस्टम, यहाँ पे हम क्या वर्ड यूज कर रहे हैं, सिस्टम, इम्यून सिस्टम। तो सिस्टम मीन्स आप समझते हो, इस सिस्टम में बहुत सारे बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे लोग हैं जो कि काम कर रहे हैं। ओके, ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो काम कर रहे हैं। एक तो लिम्फॉइड ऑर्गन ही हो गया पूरा का पूरा, टिश्यू हो गया, सेल हो गया और कुछ सॉल्युबल मॉलिक्यूल हैं। ओके, तो ये सब मिलके काम कर रहे होते हैं। सेल में जैसा कि आप देखे थे ना, न्यूट्रोफिल है, मैक मैक्रोफेज है, वेसोफिल है, तो ये सब सेल ही तो हैं, डब्ल्यू बी सी, ये सब सेल ही तो हैं। Okay, as you have read, immune system is unique in the sense the sense that have recognized the foreign antigen. तो हाँ जी बिल्कुल, मतलब एक अलग फॉरेन एंटीजन के लिए एक अलग, सबके लिए एक अलग अलग तरीके का इम्यून सिस्टम होगा। Okay, response to these the remember that. और हाँ, ये अगर एक बार कोई दुश्मन आया तो वो उसे जिंदगी भर याद रखते हैं कि तू दोबारा तो मिल, तो ये उसे याद भी रखते हैं किस किन फॉर्म में, ये अपने ये अपने अंदर बना लेते हैं मेमोरी सेल। आपको पता है, ओके, आपको पता है ये सारी बातें, ये मेमोरी सेल बना लेते हैं, फिर अगर दोबारा आए तो उसकी हड्डी पसली तोड़ के एक कर देते हैं। The immune system also plays in the important role allergic reaction. हाँ जी बिल्कुल, अभी देख रहे हो, मैंने आपको बताया ना एलर्जिक रिएक्शन में होता क्या है कि ये थोड़ा ओवर स्मार्ट बनने लगता है, स्टाइल मारने लग जाता है, फालतू का मतलब फालतू के रिएक्शन करने लगता है, फालतू में ही एक्टिवेट होने लगता है। ओके, और क्या होता है ऑटो इम्यून। ऑटो इम्यून अभी अभी आप देख के आ रहे हो, तो ये तो एक डिजीज ही है। एंड ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन, यहाँ पे क्या हो रहा था, सीएमआई, सीएमआई की वजह से क्या हो रहा था, ऑर्गन रिजेक्ट हो जाता था। तो यहाँ पे भी कहीं ना कहीं मेमोरी सेल ही काम कर रही थी। ओके, तो यहाँ पे हम देखते हैं कुछ lymphoid organ. Okay, lymphoid organ जो कि T cell B cell create करती है। मैंने आपको बताया था ना कि कुछ नोड होते हैं आपकी बॉडी में, कुछ लिम्फोसाइट नोड होते हैं, तो बस उन्हीं को ही हमें देखना है। These are the organ where origin and maturation, बातें ध्यान से सुनिएगा, जहां पे क्या हो रहा है, ये कुछ ऐसे ऑर्गन है जहां पे ओरिजिन एंड मैचुरेशन हो रहा है, जहां पे मतलब ओरिजिन हो रही है, ओरिजिन हो रही है एंड मैच्योर हो रहे हैं कौन कौन, एंड प्रोलिफरेट भी हो रहे हैं, प्रोलिफरेट भी हो रहे हैं, मतलब कि ये बार बार रैपिडली डिवाइड होके अपना नंबर बढ़ा रहे हैं, बार बार डिवाइड होके खुद को नंबर में भी बढ़ा रहे हैं। पहली बात तो तीन चीजें हो रही हैं, तीन चीजें हो रही हैं। पहली बात तो ये क्या हो रहा है, ओरिजिन हो रही है इनकी, सेकंड नंबर पे मैच्योर भी हो रहे हैं एंड थर्ड नंबर पे ये नंबर में खुद को बढ़ा रहे हैं, प्रोलिफरेशन हो रहा है इनका। क्या हो रहा है, प्रोलिफरेशन हो रहा है, ये डिवीजन कर रहे हैं। किसका, लिम्फोसाइट्स का। ओके, किसका, लिम्फोसाइट्स का, ध्यान रखिएगा बातें। और हम क्या देखते हैं यहाँ पे, प्राइमरी लिम्फॉइड ऑर्गन कुछ होते हैं। प्राइमरी लिम्फॉइड ऑर्गन कौन कौन से हैं, एक तो बोन मैरो है एंड सेकेंड वन थाइमस है। तो मैं आपको यहाँ पे एक बात बताऊं, ये जो बोन मैरो है ना, सेल कितने टाइप की होती है, लिम्फोसाइट सेल टू टाइप की होती है, वी एंड टी। ओके, तो यहाँ पे आप क्या देख रहे हो, bone marrow. Okay, bone marrow आप देख रहे हो। तो बोन मैरो में एक्चुअली होता क्या है, जितने टाइप की ब्लड सेल होती हैं, जितने टाइप की ब्लड सेल होती हैं, सबका ओरिजिन कहाँ पे होता है, बोन मैरो में होता है। बातें ध्यान से सुनिएगा, जितने टाइप की ब्लड सेल होती हैं सबका ओरिजिन कहाँ पे होता है, बोन मैरो में होता है। और एक खास बात, बात और एक खास बात मैं आपको बताऊं कि यहाँ पे और क्या होता है, बी सेल का मैच्योरेशन होता है, बी सेल का मैच्योरेशन होता है। क्यों? अच्छा, मैंने आपको बताया था ना कि भाई टी सेल क्या होती है, टी सेल क्या करती है, इस बी सेल के पास मैसेज लेके जाती है कि कोई एंटीजन आया है जो कि शायद जिसे तुम मार सको। बी सेल के पास जब जाते तो बी सेल को तो तुरंत एक्टिव होना है ना, बी सेल को तो तुरंत काम करना है। ब्लड में ऐसा कुछ आया जिसे तुम मतलब देखो, तुम अगर निपट सकते हो तो निपट लो, तो बी सेल तुरंत एक्टिव रहती है, तुरंत जाके मारती है। तो इसलिए बी सेल ना यहीं पे मैच्योर हो जाती है, बी सेल इसलिए यहीं पे मैच्योर हो जाती है। एंड यहाँ पे मैं आपसे बात करूँ तो थाइमस, थाइमस में किसका मैच्योरेशन होता है, टी सेल का मैच्योरेशन होता है। ओके, थाइमस में टी सेल मैच्योर हो जाते हैं। तो यार बातें ना थोड़ा सा रिलेट करके पढ़ो, सारी बातें क्लियर रहेंगी, सारी बातें आपको समझ में आएंगी। ओके, और मैंने आपको क्या बताया कि और हाँ, यहाँ पे इसका टी सेल का मैचुरेशन तो हो रहा है, लेकिन इसका भी ओरिजिन कहाँ पे होएगा, ओरिजिन कहाँ पे होगा टी सेल का, इसका ओरिजिन भी कहाँ पे होगा, बोन मैरो में ही होगा। बातें ध्यान से सुनिएगा, इसका ओरिजिन भी बोन मैरो में ही होगा। देख तो यहाँ पे सारी चीजें ऐसे इसी में मतलब मिल गई हैं, तो आप अपना कंसंट्रेशन बना के रखने की कोशिश करिएगा। Where immature lymphocyte differentiated into antigen sensitive lymphocyte after, after maturation the lymphocyte migrate to secondary lymphoid organ. अब देखो यहाँ पे हुआ क्या था, फर्स्ट थिंग आपने क्या देखा, जो प्राइमरी लिम्फॉइड ऑर्गन था, आपने प्राइमरी लिम्फॉइड ऑर्गन में क्या देखा कि वहां पे तीन चीजें हो रही थी। क्या क्या? फर्स्ट थिंग ओरिजिन, और दूसरा क्या हो रही थी, मैच्योर भी हो रही थी, अब नंबर में खुद को बढ़ा भी रही थी, प्रोलिफरेशन भी हो रहा था, डिवाइड कर करके एकदम पूरी अपनी सेना तैयार कर ली थी। कौन? Lymphocyte cell. Okay, lymphocyte cell की बात की जा रही है, मतलब इम्यून सिस्टम की बात की जा रही है। तो यहाँ पे मैं आपको बताऊं, first of all B cell ही आएगी, बी सेल ही आएगी, और बी सेल, बी सेल अपनी आर्मी पूरी तैयार कर ली है, मतलब एकदम से ये लड़ाई के लिए तैयार हो गई है। अब इसको पता है कि हाँ मुझे कब जूडो कराटे करने हैं, कब तलवार घुमानी है, कब भाला फेंकना है, कब क्या करना है, इसको सब पता है अब। ओके, यहाँ पे जो लिम्फोसाइट सेल है, लेकिन जब ये सेकेंडरी लिम्फोसाइट में आती हैं, अब क्या किया जाता है, अब आफ्टर मैचुरेशन, मैचुरेशन के बाद, मैचुरेशन के बाद ये जो लिम्फोसाइट सेल होती है इन्हें कहाँ पे माइग्रेट कर दिया जाता है, सेकेंडरी लिम्फोसाइट में। ओके, मैचुरेशन के बाद इन्हें कहाँ पे माइग्रेट किया जाता है भाई, सेकेंडरी लिम्फोसाइट में। अब सेकेंडरी लिम्फोसाइट ऑर्गन इसके कौन-कौन से हैं, like spleen, lymph node, tonsils, Peyer's patches of small intestine and appendix. तो ये सब क्या है, इसके सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन है, सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन है। तो अब सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन करेगा क्या, सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन जो होता है ना, ये जितने पैथोजन आए हैं आपकी बॉडी में, जितने एंटीजन आए हैं आपकी बॉडी में, सारे एंटीजन को ना पकड़ पकड़ के रखा है। ये जो सेकेंडरी मतलब सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन है ना, ये सारे एंटीजन को पकड़ पकड़ के रखा है। और फिर उसके बाद ये जो प्राइमरी, प्राइमरी लिम्फॉइड ऑर्गन है, इसको पता है, सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन को पता है कि इसका भाई जो है, इसका छोटा भाई जो है primary lymphoid organ, primary lymphoid organ अभी, अभी इम्यून सिस्टम भेजने वाला है, तो इसीलिए ये पकड़ के सबको रखा है, जितने भी, जितने भी पैथोजन आए हैं आपकी बॉडी में सबको पकड़ के रखा है। The secondary lymphoid organ provide the site for interaction of lymphocyte with the antigen. तो यहाँ पे अब सेकेंडरी लिम्फॉइड, सेकेंडरी लिम्फॉइड एक बैटल प्रोवाइड कर रहा है, एक तरीके से एक युद्ध क्षेत्र प्रोवाइड, प्रोवाइड कर रहा है। तो यहाँ पे सेकेंडरी लिम्फोसाइट, सेकेंडरी लिम्फोसाइट यहाँ पे करेगा क्या कि एंटीजन और लिम्फोसाइट, एंटीजन और लिम्फोसाइट मतलब दो दुश्मनों को, दो दुश्मनों को आमने सामने लाके रख दिया है। मतलब कि सेकेंडरी लिम्फोसाइट क्या कर रहा है, एक मतलब युद्ध क्षेत्र प्रोवाइड कर रहा है, एक फील्ड प्रोवाइड कर रहा है। किसके लिए? एंटीजन के लिए, लिम्फोसाइट के लिए, दो दुश्मनों के लिए। तो यहाँ पे मतलब तगड़ा युद्ध होगा, which then proliferate the become effector cells. The location of various lymphoid organs in the human body is shown. यहाँ पे आप देख सकते हो लिम्फ नोड आपकी बॉडी में कहाँ कहाँ पे प्रेजेंट है। यहाँ पे प्रेजेंट है लिम्फ नोड, यहाँ पे मैं आपको दिखाऊं, the bone marrow is the main lymphoid organ. Okay, bone marrow आपकी क्या है, मेन लिम्फॉइड ऑर्गन है। ओके, मेन लिम्फॉइड ऑर्गन है।
Where all blood cell including lymphocytes are produced. जहाँ पे मैंने आपको पहले ही बताया था बोन मैरो, बोन मैरो में सारे आपके ब्लड सेल का फॉर्मेशन होता है, ओरिजिन होता है। The thymus is the lobe organ located near the heart beneath the breast bone. यहाँ पे आप देख पा रहे हो थाइमस। तो ये थाइमस जब, जब आपकी बर्थ होती है ना, जब आपकी बर्थ होती है तो ये थाइमस क्या होता है, लार्ज होता है, बड़ा होता है थाइमस। लेकिन फिर जैसे जैसे आप बढ़े थाइमस वैसे वैसे छोटा होता गया, आप बढ़ते गए थाइमस छोटा होता गया। ओके, आप बढ़ते गए थाइमस छोटा होता गया। फिर आपकी लाइफ में, आपकी लाइफ स्पैन में मतलब एक पर्टिकुलर टाइम ऐसा आता है ना जहाँ पे आके आपका इम्यून सिस्टम रुक जाता है। फिर उसके बाद से आपका इम्यून सिस्टम नीचे की ओर होता है, मतलब कि लो होता जाता है, बढ़ता नहीं है। ओके, बातें ध्यान से सुनिएगा। The thymus is quite large at the time of the birth. जब आपकी बर्थ होती है तब आपका जो थाइमस होता है बड़ा होता है, बातें ध्यान से सुनिएगा। और फिर उसके बाद डे बाय डे आपकी एज बढ़ते, बढ़ने के साथ keep reducing in size with the age by the time of puberty and attain the reduce to a very small size. मतलब कि जब आपकी प्यूबर्टी वाली स्टेज होती है तो ये छोटा हो जाता है एकदम से, मतलब कि both bone marrow and thymus provide micro environments. Okay, both bone marrow and thymus provide micro environment for the development and maturation of T lymphocyte. Okay, बातें ध्यान से सुनिएगा। Bone marrow and thymus, bone marrow and thymus दोनों क्या करते हैं, माइक्रो एनवायरनमेंट प्रोवाइड करते हैं for the development and maturation of the T lymphocyte, T lymphocyte के लिए। Okay, the spleen is a large bean shaped organ. तो स्प्लीन एक बीन शेप्ड ऑर्गन होता है। It mainly contains lymphocytes and phagocytes. It acts as a filter of the blood by trapping blood borne micro organism. तो यहाँ पे ये जो आपकी स्प्लीन होती है ना, मैंने आपको पहले ही बताया था कि भाई ये सब क्या करते हैं कि ट्रैप कर करके रखते, रखे होते हैं। स्प्लीन किस में आ रही है, प्राइमरी लिम्फॉइड ऑर्गन या फिर सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन? आपकी स्प्लीन सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन में आ रही है ना, मैंने आपको पहले ही बताया था कि भाई आपकी स्प्लीन किस में आ रही है, सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन में आ रही है। और सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन का काम क्या होता है, आपकी बॉडी में जितने भी पैथोजन होते हैं, जितने भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं ना, सबको ट्रैप कर करके रखे होते हैं, सबको पकड़ पकड़ के रखे होते हैं कि तू ठहर जा, अभी मेरा छोटा भाई प्राइमरी लिम्फॉइड ऑर्गन अभी पूरी की पूरी आर्मी भेजने वाला है, फिर निपटते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे ये सबको पकड़ पकड़ के रखे रहता है। फिर उसके बाद प्राइमरी लिम्फॉइड ऑर्गन क्या करता है, फैगोसाइटिक सेल को भेज देता है। फिर यहाँ पे हो जाती है घमासान युद्ध एकदम से। Okay, the spleen is a large bean shape, मैंने आपको बताया ही। It mainly contains lymphocyte and phagocytes. Okay, it acts as a filter of the body by trapping blood borne microorganism. Spleen also has a large reservoir of erythrocyte. The lymph nodes are small solid structure located at Different point along the lymphocytic system. Okay, तो मैंने आपको ये सारी बातें बताई ही। Lymph nodes serve to trap the micro organism other antigen which happen to get into the lymph and tissue fluid. तो मैंने आपको पहले ही बताया कि भाई लिम्फ और टिश्यू में, टिश्यू फ्लूइड में, लिम्फ और टिश्यू फ्लूइड में जाने वाले सारे माइक्रो एंटीजन, सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म को क्या कर लेता है, ये ट्रैप कर लेता है। Antigen, antigen trapped in the lymph nodes are responsible for the activation of lymphocytes present there and cause the immune response. और ये क्या करता है, इम्यून रिस्पॉन्स कॉज कर देता है। और मैं आपको बताऊं कि 50% of lymphoid tissue in the human body कहाँ पे होते हैं, आपके respiratory system, digestive system and urogenital tract में। There are lymphoid tissue are also located in the lining of the major tract, जैसे कि respiratory, digestive system and urogenital tract. इसे हम क्या बोलते हैं, माल्ट बोलते हैं। MALT means mucosal associated lymphoid tissue. Okay, तो यार होप है आपको इतनी सारी बातें पूरी समझ में आई होंगी। आगे हमें क्या पढ़ना है, एड्स के बारे में पढ़ना है। काफ़ी ज़्यादा घातक, काफ़ी ज़्यादा खतरनाक डिजीज़ है। और हाँ, जितनी खतरनाक है ना, आपसे बताऊं कि जितनी ज़्यादा खतरनाक है ना, उतनी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, आप, आपके बोर्ड एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। ओके, सो यार आप ये मतलब ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबा हो रहा है। सो यार बाकी की बातें हम नेक्स्ट पार्ट में करते हैं, पार्ट टू में करते हैं। पार्ट टू में हम पढ़ेंगे एड्स, कैंसर और भी जितनी बातें छूटी जा रही हैं। ओके, सो यार आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक गिवन है पीछे के सारे वीडियोस की, आप जाके देख लीजिए। एंड मे बी अब पार्ट टू की भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन हो तो आप जाके देख सकते हो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और हाँ, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को। ओके, फ्रेंड्स के साथ वीडियो को ज़रूर शेयर कर लीजिएगा, बिकॉज ऑफ मे बी उन्हें भी ज़रूरत हो और उनकी भी हेल्प हो सके। सो फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने आपको बताया कि आज के वीडियो में बस इतना ही, बाकी की बातें नेक्स्ट वीडियो में करते हैं। And if you want to more videos, so friends like and subscribe M dot M education YouTube channel. And thank you, thank you for watching this video. Bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके।